ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is Meri Premika and this story is begin from chapter 31 to 40 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अनामिका को सोफे पर लिटाने के बाद रोमी उसके माथे पर होंठ रखकर उसका स्ट्रेस कम करने की कोशिश करने लगा। लेकिन उसके पास शरीर न होने के कारण वो उसके माथे को छू भी नहीं पा रहा था, लेकिन फिर भी वो बार बार कोशिशें करता रहा क्योंकि आज अनामिका का जगना बहुत ज़रूरी था। अगर उसने अपनी आँखें नहीं खोली तो वो कोमा में भी जा सकती थी या फिर वो हमेशा के लिए रोमी को छोड़कर भी जा सकती थी। जब कई कोशिशों के बाद भी रोमी अनामिका का स्ट्रेस कम नहीं कर पाया तो वो पागल सा हो गया और चिल्लाने लगा, जान आँखें खोलो जान। लेकिन रोमी की इतनी तेज आवाज़ सुनकर भी अनामिका ने अपनी आँखें नहीं खोली। रोमी अब उसके चेहरे पर पानी की छींटें छिड़कता हुआ बोला, मुझे माफ कर दो, रोज मैंने तुम्हें दुख पहुंचाया, पर मैं वादा करता हूँ अब कभी तुम्हें दुख नहीं दूँगा, कभी तुम्हें परेशान नहीं करूँगा, सिर्फ प्यार करूँगा तुमसे, सिर्फ प्यार। अपनी आँखें खोलो जान, कृपया मेरे लिए अपनी आँखें खोलो। लेकिन अनामिका ने अब भी अपनी आँखें नहीं खोली। उसे तो रोमी की आवाज सुनाई ही नहीं दे रही थी। अब रोमी ने ध्रुव को आवाज लगाते हुए कहा, ध्रुव बेटा जल्दी आओ, अपनी मम्मा को उठाओ। लेकिन ध्रुव ने रोमी को कोई जवाब नहीं दिया और ना ही वो उसके बुलाने पर यहाँ आया। रोमी ने उसे फिर से पुकारा, लेकिन ध्रुव फिर भी नहीं आया। रोमी अब परेशान होकर अपनी जगह से उठा और ध्रुव को लेने के लिए बेडरूम की ओर जाने लगा, लेकिन तभी उसके मन में ख्याल कौंधा, वो जब से यहाँ आया है तब से ध्रुव को एक बार भी नहीं देखा है। उसे याद आया अनामिका और विराट भी ध्रुव के लिए बहुत परेशान थे, क्या इसका मतलब ध्रुव गुमशुदा है? अब रोमी ने अपनी आँखें बंद कर ली और ध्यान लगाकर ध्रुव की लोकेशन पता करने की कोशिश करने लगा। कुछ देर बाद जब उसने अपनी आँखें खोली तो उसके चेहरे पर शिकन थी, क्योंकि ध्रुव इस वक्त खतरे में था। उसे ध्रुव का घबराया हुआ चेहरा नजर आया था। इसके अलावा उसके होंठ पैर भी रस्सियों से बंधे हुए थे। रोमी अब अनामिका की ओर गहरी निगाहों से देखने लगा। उसे अनामिका की बहुत फिक्र हो रही थी और वो उसे इस हाल में यहाँ अकेला छोड़कर नहीं जा सकता था, लेकिन उसे ध्रुव को वापस लाना भी बहुत जरूरी था। कुछ देर अनामिका को निहारने के बाद रोमी वहाँ से गायब हो गया। उसने पल भर में ही सोच लिया था कि उसे आगे क्या करना है। उसके लिए ध्रुव की जान भी बहुत जरूरी थी और अनामिका की भी। कुछ ही पल में रोमी बेंगलुरु शहर से कई केएम दूर एक सुनसान इलाके पर विजिबल हुआ। यह इलाका दूर दूर तक सन्नाटे में डूबा हुआ था। ऐसा लग रहा जैसे धरती के इस हिस्से पर अभी तक जीवन नहीं उपजा है, हालाँकि यहाँ कई सारे टूटे फूटे से मकान नज़र आ रहे थे। लेकिन इन मकानों को देखकर यह अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल नहीं था कि अब इनमें कोई नहीं रहता इन मकानों के अलावा यहाँ एक बड़ी सी पुरानी हवेली भी मौजूद थी जो दिखने में किसी खंडहर से कम नहीं लग रहा था, पर इस हवेली के एक हिस्से पर बने रोशनदानों से छनकर जो रोशनी बाहर आ रही थी वो इस बात का संकेत है कि अंदर इंसानी हलचल है। रोमी ने कुछ देर पहले इसी हवेली में ध्रुव को देखा था, यानी वे किडनैपर्स ध्रुव को किडनैप करके इसी हवेली में लाए थे। अब सुबह के फोर थर्टी बज गए थे और कुछ ही घंटे में सूरज की किरणें इस अंधेरी दुनिया को रोशन करने वाला था, लेकिन रोमी को किसी भी हाल में सूरज निकलने से पहले ही उस काम को अंजाम देना था जिसे वो कभी करना नहीं चाहता था, पर अपनी प्रेमिका के लिए आज वो ये काम भी करने के लिए तैयार है। रोमी ने अब अपनी आँखें बंद की और दूसरे ही पल वो पलक झपकते ही ध्रुव के करीब खड़ा था। ध्रुव इस वक्त एक दीवार से टेंट लगाए बैठा हुआ था, उसके हाथ पैर रस्सियों से बंधे हुए थे और उसके मुँह पर भी टेप लगा दिया गया था। आज ध्रुव ने इन किडनैपर्स से बचने की बहुत कोशिशें की थी और वो उनसे बचने में सफल भी हो जाता अगर वहाँ एक अनामिका के जैसी दिखने वाली लड़की नहीं आई होती। दरअसल आज जब ध्रुव अपने कोच से हौंत छुड़ाकर पार्किंग लॉट की ओर भागा था, तब उसका कोच और वे सभी किडनैपर्स भी उसे ढूंढते हुए पार्किंग लॉट में आ गए थे, लेकिन पार्किंग का चप्पा चप्पा छान मारने के बाद भी उन्हें ध्रुव कहीं नहीं मिला था। पर अगर वे पार्किंग लॉट के एक कोने पर सालों से बंद पड़े एक टूटे फूटे स्कूल बस को भी चेक करते तो उन्हें ध्रुव मिल जाता, क्योंकि वो उसी बस के नीचे लेटा हुआ था। हालाँकि वहाँ छुपना काफी रिस्की था क्योंकि सफाई ना होने के कारण उस बस के आसपास घनी झाड़ियाँ और खरपतवारों का जमावड़ा हो गया था और ऐसी ही जगह पर जहरीले कीड़े मकोड़े और सांप रहते हैं। पर मरता क्या ना करता, ध्रुव को अपनी जान बचानी थी, इसलिए वो बगैर सोचे समझे बस के नीचे घुस गया था। जब काफी मशक्कत के बाद भी उन लोगों को ध्रुव नहीं मिला तो वे कुछ देर बाद गंदी गंदी गालियां निकालते हुए वहां से जाने लगे। ध्रुव ने अब राहत की सांस ली और उनके वहां से जाने का इंतजार करने लगा, लेकिन तभी अचानक वहां एक लड़की आ गई जिसने पर्पल व्हाइट कलर का वन पीस पहना हुआ था। उसके बाल कंधे तक कटे हुए थे और उसने सेम वैसा ही वॉच पहना हुआ था जैसा अनामिका के पास है। ध्रुव को उस लड़की का चेहरा ठीक से नजर नहीं आ रहा था क्योंकि साइड से उस लड़की के बालों ने उसका आधा चेहरा कवर किया हुआ था, लेकिन वो उसका ड्रेसिंग सेंस और चलने की स्टाइल देखकर समझ गया था कि ये उसकी मॉम है। तभी ध्रुव ने देखा वे किडनैपर्स तेज तेज कदमों से चलते हुए उसकी मॉम की ओर ही आ रहे हैं। ध्रुव घबरा गया और तुरंत बस के नीचे से बाहर निकलकर उस लड़की की ओर भाग पड़ा। वो लड़की अब गुस्से से तमतमाती हुई पार्किंग लॉट में एक जगह पर खड़ी हो गई थी और वे किडनैपर्स भी अब उसके सामने आकर खड़े हो गए थे, पर तभी उन्हें साइड से ध्रुव के चिल्लाने की आवाज़ आई, मॉम भागो, ये किडनैपर्स हैं। ध्रुव की आवाज़ सुनते ही उन लोगों के बाछे खिल उठे। ध्रुव अब उनके बहुत नज़दीक पहुँच गया था, पर जब उसने उस लड़की का चेहरा देखा तो उसके कदम जहाँ के तहां ठहर गए, क्योंकि वो उसकी मॉम नहीं थी। लड़की अब तेज़ी से ध्रुव की तरफ़ दौड़ पड़ी और वे किडनैपर्स भी उसके साथ साथ ध्रुव की ओर बढ़ गए। ध्रुव को एहसास हुआ वो फिर से मुसीबत में फंस गया है, इसलिए वो उल्टे पैर वहाँ से भागने लगा, पर तभी पीछे से उस लड़की की आवाज़ आई, रुको। ये आवाज़ ध्रुव के लिए काफी जानी पहचानी सी थी, क्योंकि उसने ये आवाज़ पहले भी कई बार सुनी थी। तभी उसे फिर से उस लड़की की आवाज़ आई, ध्रुव बेटा रुक जाओ, भागो मत। इस बार ध्रुव ने उस लड़की को पूरी तरह पहचान लिया था, ये आयशा थी। उसकी मॉम के कलीग आयशा के रोकने पर भी ध्रुव नहीं रुका, बल्कि वो भागते हुए ही आयशा से बोला, आयशा आंटी ये किडनैपर्स हैं, आप भी भागो। तभी आयशा ने अपनी आवाज में शहद घोलते हुए कहा, तुम मेरे पास आओ बेटा, मैं तुम्हें इनसे बचा लूँगी। ध्रुव कभी भी प्रॉब्लम में होता है तो उसकी मॉम उससे हमेशा यही कहती है, मैं हूँ ना, मैं तुम्हें हर प्रॉब्लम से बचाऊँगी। ना जाने आयशा के इन अल्फाजों में कैसा असर था कि ध्रुव दौड़ते दौड़ते रुक गया। शायद आयशा की बात सुनकर उसे उस पर भरोसा हो गया था कि वो भी उसकी मॉम की तरह इस मुसीबत से उसे बचा लेगी। लेकिन बेचारा ध्रुव अभी वो एक मासूम बच्चा ही तो है, उसे अभी कहाँ लोगों के चेहरे पहचानने आता है, इसलिए वो आयशा के सुंदर चेहरे के पीछे छुपे उसके बुरे रूप को नहीं पहचान पाया। ध्रुव के करीब पहुंचते ही आयशा ने उसे गले से लगा लिया और बेहद ही प्यार से बोली, तुम कितने प्यारे हो, मुझे भी तुम्हारे जैसा ही एक सुंदर बच्चा चाहिए, लेकिन तुम्हारे होते हुए मेरी ये इच्छा कभी पूरी नहीं हो पाएगी, इसलिए तुम्हें गॉड के पास जाना ही पड़ेगा बेटा। आयशा की बात सुनकर ध्रुव हैरानी से उसे देखने लगा। उसे उसकी बातों का मतलब समझ नहीं आया था, लेकिन जब उसने आयशा और उन किडनैपर्स को मुस्कुराते हुए देखा तो उसे समझते देर नहीं लगी कि आयशा भी उन किडनैपर्स से मिली हुई है, पर अफसोस उसे ये समझने में बहुत लेट हो गया था। अब तो वो यहाँ से भाग भी नहीं सकता था और न ही किसी से मदद मांग सकता था। कुछ देर बाद वे किडनैपर्स ध्रुव को जबरदस्ती एक काले रंग के वैन में ले गए। जाने से पहले ध्रुव ने रोते हुए आयशा से कहा था, आपने मेरी मम्मा के जैसा लुक रखा है, पर आप मेरी मम्मा जैसी बिल्कुल भी नहीं हो, आप बहुत बुरी हो। ध्रुव की बात सुनकर आयशा को हँसी आ गई, लेकिन उसने उसे कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि गाड़ी के शीशे में खुद को ही निहारने लगी। उसने अपना लुक अनामिका जैसा इसलिए बनाया था क्योंकि वो विराट को इम्प्रेस करना चाहती थी, लेकिन अब उसे भी ये लुक पसंद आने लगा था। उनके जाने के बाद आयशा ने स्कूल के सभी सीसीटीवी कैमरे से वो सभी फुटेज रिमूव करवा दिया जिसमें ध्रुव और वे किडनैपर्स स्पॉट हुए थे। वे किडनैपर्स ध्रुव को लेकर सीधे इस हवेली में आ गए थे और आयशा के अगले ऑर्डर का वेट कर रहे थे ताकि आयशा का इशारा मिलते ही वे लोग ध्रुव को टपका सके। ध्रुव जानता था इन लोगों के चंगुल से बचना नामुमकिन है, लेकिन फिर भी वो जब से यहाँ आया था तब से लगातार यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था, पर उसकी हर कोशिश नाकाम थी। वो अब तक एक इंच भी इन रस्सियों को नहीं खिसका पाया था, क्योंकि रस्सियां बहुत कसी हुई थी, जिससे उसके होंठ और पैरों में निशान भी बन गए थे और उसे दर्द भी बहुत हो रहा था। पर फिर भी ध्रुव इस वक्त खुद से ज्यादा अपनी माँ के बारे में सोच रहा था। अब तक वो कितनी ही बार ये सोचकर रो चुका था कि उसकी माँ उसके लिए कितना तड़प रही होगी, उसे पागलों की तरह ना जाने कहाँ कहाँ ढूंढ रही होगी, किस किस से मदद मांग रही होगी और खुद को ना जाने कैसे संभाल रही होगी। उसे अपने दोस्त रोमी की भी बहुत याद आ रही थी। वो बस यही दुआ कर रहा था कि उसके मरने से पहले उसका दोस्त उसे ढूंढ ले। रोमी पिछले टू मिनट से ध्रुव के मन में चल रही बातों को सुन रहा था और वो इस छोटे बच्चे को खुद से ज्यादा अपनी माँ की परवाह करते देख भाव विभोर हो गया था। पर तभी उसकी नजर ध्रुव के लाल गालों पर पड़ी, जिनमें पांचों उंगलियों के कई निशान बने हुए थे। साथ ही उसके शरीर पर भी जगह जगह खरोच के निशान थे। ध्रुव की ऐसी हालत देखकर रोमी का खून खौल उठा। अब वो खूंखार नजरों से उन चारों किडनैपर्स को देखने लगा जो कुछ दूर पर सिगरेट की कस लेते हुए आपस में बातें कर रहे थे। तभी उनमें से एक आदमी किडनैपर की नजर ध्रुव पर पड़ी, जो गुस्से से उन लोगों को ही घूर रहा था। अब वो आदमी गुस्से से कलबलाता हुआ ध्रुव के पास आने लगा। क्या बे, क्या घूर रहा है तू, इतनी मार खा के भी तेरी अकड़ अभी तक गई नहीं है। उस आदमी को अपनी ओर बढ़ता देख ध्रुव ने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन जैसे ही उस आदमी ने ध्रुव को मारने के लिए अपना होंठ उठाया, वो इतनी जोर से हवा में उछल गया कि सामने दीवार से जा टकराया। जब ध्रुव ने उस आदमी की दर्द भरी चीख सुनी तो झट से अपनी आंखें खोली और अपने सामने के नजारे को देखकर हैरान रह गया, क्योंकि वो आदमी जमीन पर पड़ा हुआ था और उसके माथे से खून की धार निकल रही थी। अपने शांति की ये हालत देखकर बाकी सब हैरान परेशान हो गए। किसी को भी समझ नहीं आया कि अचानक ये दीवार से कैसे टकरा गया। उनमें से एक आदमी ने फौरन उसके सिर पर कपड़ा बांधते हुए कहा, इसका तो बहुत खून निकल रहा है। तभी दूसरा आदमी गुस्से से दहकता हुआ बोला, तेरी इतनी हिम्मत, तू हम पर होंठ उठाएगा साले, रुक तेरी चमड़ी उधेड़ता हूँ। इतना कहकर वो गंदी गाली देता हुआ ध्रुव को मारने के लिए लपका, लेकिन जैसे ही उसने ध्रुव पर होंठ उठाया वो पहले वाले से भी ज्यादा दूर जाकर गिरा। इस नजारे को देखकर सबकी आंखें हैरत से बड़ी हो गई, लेकिन ध्रुव खुशी से बाग बाग हो उठा, क्योंकि वो समझ गया उसका दोस्त उसे बचाने के लिए आ चुका है। रोमी ने अब ध्रुव के मुंह पर लगे टेप को निकाल दिया और टेप निकलते ही ध्रुव खुशी से चहक उठा। दोस्त ध्रुव की प्यारी सी आवाज सुनकर रोमी का दिल हुआ वो अभी इसी वक्त ध्रुव को गले लगा ले और प्यार से उसके माथे को चूम ले पर वो चाहकर भी ऐसा नहीं कर सकता था। तभी ध्रुव ने फिर से कहा, मास्टर मेरी मम्मा कैसी है अनामिका? का ज़िक्र सुनते ही रोमी ने हड़बड़ाते हुए कहा, हमें जल्दी घर पहुंचना होगा चैंप, हमारे पास वक्त बहुत कम है। ध्रुव को रोमी से बातें करते देख एक आदमी ने हैरानी से कहा, ए अना, ये लड़का किससे बात कर रहा है? दूसरे आदमी ने चिढ़ते हुए कहा, तू उस लड़के को छोड़ और इन दोनों पर ध्यान दे, देख कितना खून निकल गया इनका। पहले आदमी ने उसकी बातों को इग्नोर करके घबराते हुए कहा, आना, उसकी रस्सी तो अपने आप खुल रही है। अब दूसरे आदमी ने भी ध्रुव की ओर देखा और उसकी खुली हुई रस्सी देखकर हैरान हो गया। पहले आदमी ने अब घबराते हुए कहा, भभा भूत भूत। पहले आदमी ने उसे एक घूसा मारते हुए कहा, ए सठिया गया है क्या, भूत भूत बोल रहा है? तभी एक घायल आदमी ने डरते हुए कहा, मैं तो पहले बोला था इस सुनसान हवेली में नहीं आते, लेकिन मेरा कोई सुने तभी तो। दूसरे घायल आदमी ने कराहते हुए कहा, आना, इन लोग ठीक कह रहे हैं, यहाँ कुछ तो है, उसी ने हम लोग को उठा के फेंका है। दूसरे आदमी ने अब चिढ़ते हुए कहा, मेरा दिमाग फालतू में खराब मत करो तुम लोग, इसका रस्सी ढीला हुआ होगा। इतना कहकर वो आदमी ध्रुव की रस्सी बांधने के लिए उसकी ओर बढ़ा, लेकिन इससे पहले कि वो ध्रुव को हौंथ भी लगाता रोमी ने उसे हवा में उठा दिया और इतना जोर से पटका कि वो बेहोश ही हो गया। ये नजारा देखकर सबके होश उड़ गए। ध्रुव को तो बहुत मजा आया था। अब वो रोमी से मुखातिब होकर बोला, मास्टर, उस आदमी ने मेरे गाल पर बहुत थप्पड़ मारे हैं। इतना सुनना था कि रोमी ने एक आदमी के गाल पर इतने थप्पड़ बरसाए कि उसे अपनी नानी याद आ गई, साथ ही उसके गालों की चमड़ी भी जगह जगह से फट गई। ध्रुव ने एक घायल पड़े आदमी की ओर इशारा करते हुए कहा, उस आदमी ने मुझे दो लात मारा था और मेरी मॉम को गंदी गाली भी दिया था। रोमी ने जैसे ही सुना उस आदमी ने उसकी रोज को गाली दिया है तो उसने उसका इतना बुरा हश्र किया कि वो दया की भीख मांगने लगा, पर रोमी ने उसे अधमरा होने तक मारा। जब चौथे आदमी की मार खाने की बारी आई तो उन्होंने देखा डर के मारे उसकी पैंट गीली हो गई है। ध्रुव को उसकी हालत देखकर बहुत हंसी आई। रोमी ने उसे उठाकर हवा में उल्टा लटका दिया। उसके बाद ध्रुव को लेकर वहां से गायब हो गया। उनके जाने के कुछ देर बाद वो आदमी नीचे गिर पड़ा, लेकिन उसके साथियों ने उसे चोट लगने से जैसे तैसे बचा लिया था। पर अब वे सब यहाँ एक मिनट भी नहीं रुक सकते थे, क्योंकि उन लोगों ने अभी साफ साफ देखा था इस हवेली में भूत है। जैसे तैसे गिरते पड़ते वे लोग हवेली से बाहर निकल गए। उसके बाद अपनी वेन में बैठकर वहां से फरार हो गए। ध्रुव भाग गया इस बात का उन लोगों को कोई गम नहीं था, बल्कि वे लोग खुश थे, उनकी जान बच गई थी। लगभग टू मिनट में ही ध्रुव और रोमी घर के सामने विजिबल हुए। उसके बाद ध्रुव भागता हुआ घर के अंदर चला गया और अंदर आते ही उसने अपनी मॉम को सोफे पर लेटी हुई देखा। ध्रुव अब दौड़कर जाकर अपनी माँ से लिपट गया और रोते हुए बोला, मम्मा। लेकिन अनामिका को ध्रुव के आने का जरा भी एहसास नहीं हुआ, क्योंकि वो अभी भी बेहोश थी। ध्रुव काफी देर तक अपनी माँ से लिपटकर रोता रहा, लेकिन जब अनामिका ने उसे चुप नहीं कराया और गले नहीं लगाया तो उसे लगा उसकी माँ गहरी नींद में है। लेकिन तभी रोमी ने ध्रुव से कहा, ध्रुव बिल्कुल भी फिक्र मत करना, तुम्हारी माँ ठीक हो जाएगी। इतना कहकर उसने अनामिका की ओर एक नज़र देखा और मन ही मन उससे वापस आने का वादा करके वहाँ से चला गया। ध्रुव को शुरू में रोमी की बात क्लियरली समझ नहीं आई थी, पर जब समझ आई तब तक रोमी वहाँ से जा चुका था। एस्टरिस्क सिद्धार्थ हॉस्पिटल बेंगलुरु। सुबह फाइव बजे शीतल आंटी घबराई हुई अनामिका के घर आई थी। उन्हें सुबह सुबह ही अपने बेटे से ध्रुव के गायब होने की न्यूज पता चली थी। दरअसल अनामिका ने भी उन्हें ये बात नहीं बताई थी क्योंकि ध्रुव के गायब होने के बाद उसे खुद का भी होश नहीं था। शीतल आंटी को पता था ध्रुव की गुमशुदगी के पीछे उस आत्मा का ही हौंत है, इसलिए वे अनामिका को अपने साथ ले जाने आई थी ताकि वे दोनों मदद के लिए उस शख्स के पास जा सके जिनके पास आज सुबह वे दोनों जाने वाली थीं। पर जब वे अनामिका के घर पहुंची तो वहां ध्रुव को सही सलामत देखकर वे बहुत खुश हुई, पर जब उन्होंने ध्रुव को अपनी मां से लिपटकर रोते हुए देखा तो वे बहुत ज्यादा घबरा गईं। ध्रुव ने अब तक किसी को भी अनामिका की हालत के बारे में नहीं बताया था क्योंकि वो रोमी का इंतजार कर रहा था। उसे रोमी पर भरोसा था वो उसकी मॉम को ठीक कर देगा। ध्रुव के मना करने के बावजूद भी शीतल आंटी अनामिका को लेकर हॉस्पिटल आ गई थी। उसके बाद ध्रुव ने जूही को भी हॉस्पिटल बुला लिया था। जूही तो ध्रुव को सही सलामत देखकर खुशी से रो पड़ी थी, पर जब उसे अनामिका के क्रिटिकल कंडीशन के बारे में पता चला तो वो वहीं बिलख बिलख कर रोने लगी। कुछ देर बाद जूही ने विराट को भी इत्तला कर दिया था और खबर मिलते ही विराट और उसकी फैमिली यहाँ दौड़े दौड़े चले आए थे। ध्रुव को वापस पाकर अब ओबरॉय फैमिली में त्योहार जैसा माहौल बन गया था। हर कोई ध्रुव पर प्यार बरसा रहा था और उसका किसी प्रिंस की तरह ख्याल रखा जा रहा था। ध्रुव उन सबको नहीं जानता था, पर फिलहाल उसकी हालत उनसे कुछ पूछने की भी नहीं थी क्योंकि डॉक्टर्स ने कुछ देर पहले ही शीतल आंटी और जूही को बताया था कि अनामिका कोमा में जा चुकी है। विराट अपने बेटे को पाकर हद से ज्यादा खुश था, लेकिन जब से उसे अनामिका की हालत के बारे में पता चला था वो पागल सा हो गया था। बार बार वो डॉक्टर्स को धमकाए जा रहा था तो कभी उन्हें बेशुमार पैसों का हवाला देकर अनामिका को जल्दी ठीक करने की गुजारिश कर रहा था। विराट की फैमिली भी अनामिका के लिए परेशान थी, खासकर विशाखा जी। उन्हें अब अपनी गलतियों का एहसास हो रहा था। उन्होंने आयशा की बातों में आकर अब तक अनामिका के साथ कितना रूड बिहेव किया था, कई बार तो उसे बुरा भला भी सुनाया था, लेकिन अनामिक ने कभी भी उन्हें एक शब्द भी नहीं लौटाई थी, बल्कि चुपचाप उनकी हर कड़वी बातें सुनती रही। काश उन्हें पहले पता होता अनामिका उनके पोते की माँ है तो वे कभी भी उसके साथ ऐसा बुरा व्यवहार नहीं करती। वैसे भी उन्हें अनामिका पर्सनली बहुत पसंद थी। उन्हें अनामिका का स्वभाव कब भा गया था ये उन्हें भी नहीं पता था, पर वो पहले से ही एक बच्चे की माँ थी, इसलिए वे चाहकर भी अनामिका को विराट के आसपास फटकने नहीं दे सकती थी, क्योंकि इससे ओबरॉय खानदान का नाम मिट्टी में मिल सकता था। विराट ने अनामिका की ट्रीटमेंट लिए बाहर से स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की टीम बुलवा लिया था और इस वक्त डॉक्टर्स अनामिका का चेकअप कर रहे थे। माहेश्वरी विला। आयशा को अभी तक ध्रुव के भागने की खबर नहीं मिली थी और न ही उसे अभी तक ध्रुव के वापस मिलने की न्यूज़ पता चली थी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश थी और इस वक्त अपने कमरे में गाना गुनगुनाती हुई अपना मेकअप कर रही थी। उसने आज भी बिल्कुल अनामिका के जैसा ही ड्रेस पहना हुआ था और हेयर स्टाइल भी बिल्कुल उसी के जैसा सेट किया हुआ था। दरअसल उसे अनामिका का लुक इतना ज़्यादा पसंद आया था कि वो अब से यही लुक रखने वाली थी और उसने नोटिस किया था जब से वो अपना लुक अनामिका जैसा रखने लगी है तब से विराट उसे अटेंशन देने लगा है और बहुत जल्द वो विराट को अपना बना लेगी। आयशा अभी अपना ख्याली पुलाव पका ही रही थी कि तभी अचानक वहां प्रज्ञा जी आ गई। वे इस वक्त काफी घबराई हुई सी लग रही थी और आयशा अपनी मां को ऐसे घबराई हुई देखकर हैरान परेशान हो गई थी। आयशा हैरानी से, mom what's wrong with you? Pragya ji आंसू तुम जल्दी रेडी हो जाओ, हमें हॉस्पिटल निकलना है। आयशा हैरानी से, हॉस्पिटल पर क्यों मॉम? प्रज्ञा जी मुझे भी अभी पूरी बात नहीं पता है, बस इतना पता है ओबरॉयज इस वक्त हॉस्पिटल में मौजूद हैं। आयशा मुंह बनाकर, क्या ड्रामेस्टिक फैमिली है यार, हर महीने कोई ना कोई हॉस्पिटल पहुंच ही जाता है। कभी दादी की शुगर बढ़ जाती है तो कभी विराट के अंकल का एक्सीडेंट हो जाता है, पता नहीं आज किसकी सामत आई है। प्रज्ञा जी डांटती हुई, आंसू ऐसा नहीं बोलते, ओबरॉय फैमिली से हमारा सालों का नाता है और अब तो वे हमारी फैमिली की तरह ही हैं। आयशा मुंह बनाकर, मम्मा प्लीज मुझसे ये ड्रामा नहीं होता यार, आप और डैड ही चले जाओ। प्रज्ञा जी मैं यहाँ तुमसे पूछने नहीं आई हूँ, तुम्हें बताने आई हूँ, हमें अभी के अभी हॉस्पिटल के लिए निकलना है। एस्टरिस्क हॉस्पिटल। स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की टीम अनामिका का चेकअप पूरा कर चुके थे और इस वक्त अनामिका की कंडीशन के बारे में विराट और उसकी फैमिली को बता रहे थे। डॉक्टर पेशेंट की कंडीशन काफी क्रिटिकल है, हमने इस तरह का मामला अपने करियर में पहली बार देखा है जिसने पेशेंट के सिर में या शरीर के किसी भी भाग में कोई चोट नहीं लगी है, फिर भी वो कोमा में जा चुकी हैं। विशाखा जी घबराती हुई, डॉक्टर हमारी बच्ची ठीक तो हो जाएगी ना? दूसरा डॉक्टर, देखिए कुछ कहा नहीं जा सकता, हमने जो टेस्ट किए हैं उसके आधार पर पेशेंट की मस्तिष्क में मौजूद नर्व सेल्स न्यूरॉन्स में तनाव बढ़ने के कारण उसे काफी नुकसान पहुँची है। अगर सरल शब्दों में कहें तो उसे किसी बात का गहरा आघात लगा है जिससे उसके दिमाग पर काफी बुरा असर पड़ा है। विराट सख्त लहजे में अनु कब तक ठीक हो जाएगी? पहला डॉक्टर मिस्टर ओब्रॉय, हम आपको झूठा दिलासा नहीं देना चाहते, बस आप दुआ कीजिए आपकी वाइफ को अगले टू घंटे के अंदर होश आ जाए, वरना वो हमेशा के लिए कोमा में जा सकती हैं। इतना सुनना था कि विराट ने गुस्से से डॉक्टर का कॉलर पकड़ लिया, लेकिन विराट के कजन ब्रदर ने फौरन विराट को उनसे दूर कर दिया और डॉक्टर से इसके लिए माफी मांगी। डॉक्टर को विराट के बिहेवियर से बुरा नहीं लगा था क्योंकि उनके पेशे में कई बार उन्हें पेजेंट के क्लोज पर्सन और फैमिली वालों से इस तरह के व्यवहार का सामना करना ही पड़ता है। डॉक्टर्स के जाने के बाद अनामिका को चेकअप के बाद कमरे में शिफ्ट कराया जा रहा था। उसके बाद डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन से अनामिका के सबसे क्लोज पर्सन्स को अनामिका के पास रहना था क्योंकि नेक्स्ट टू घंटा अनामिका के लिए बहुत अहम था, उसे किसी भी हाल में टू घंटे के अंदर होश में आना ही होगा। ध्रुव का अब रो रोकर बुरा हाल हो गया था, कोई भी उसे शांत नहीं करा पा रहा था। अगर किसी बच्चे को ये पता चल जाए कि अगले कुछ घंटे में वो अनाथ होने वाला है तो वो कैसा फील करेगा, ध्रुव भी बस वैसा ही फील कर रहा था। वैसे भी इस दुनिया में ध्रुव का अनामिका के सिवा और कोई भी नहीं है और ध्रुव अपनी माँ के बिना जीने के बारे में सोच भी नहीं सकता। अगले टू घंटे अनामिका की जिंदगी के लिए बहुत अहम था क्योंकि टू घंटे के अंदर अगर उसे होश नहीं आया तो वो हमेशा के लिए कोमा में जा सकती थी। इस वक्त हॉस्पिटल में शीतल जी, जूही, ध्रुव, विराट और पूरी ओबरॉय फैमिली मौजूद थी और हर कोई अनामिका की सलामती के लिए दुआ कर रहा था। कल तक अनामिका एक अनाथ थी और उसके मरने पर उसके लिए अश्क बहाने वाला सिर्फ उसका बेटा था, पर आज अचानक अनामिका की वैल्यू बढ़ गई थी। आज हर कोई उसकी फिक्र में बेचैन था, सिर्फ इसलिए क्योंकि अनामिका ध्रुव की माँ है और ध्रुव ओबरॉय फैमिली का भविष्य है। अजीब बात है ना, लोगों को किसी इंसान की वैल्यू का एहसास तब होता है जब वो हमेशा के लिए दूर चला जाता है, चाहे वो अपना हो या फिर पराया। लेकिन अनामिका कहीं नहीं जाने वाली, उसे कुछ हो ही नहीं सकता क्योंकि उसका रोमी उसे कुछ होने ही नहीं देगा। उसने अपनी रोज का 100 साल इंतजार किया है, 100 साल, और ये इंतजार उसके लिए हजारों बार मरने के बराबर था, लेकिन फिर भी वो अपनी रोज के लिए हजारों दफा मरने को तैयार हो गया था, क्योंकि पिछले जन्म में उसकी रोज ने जाते जाते उससे कहा था, मेरा इंतजार करना। कई सारे टेस्ट करने के बाद अनामिका को अब कमरे में शिफ्ट कर दिया गया था और अब डॉक्टर की कंसल्ट से पेशेंट का कोई क्लोज वन कमरे के अंदर जा सकता था। वैसे तो आमतौर पर कोमा पेशेंट के पास एक से ज्यादा लोग रह सकते हैं, लेकिन इस वक्त अनामिका का शरीर जिस तरह का बिहेव कर रहा था और उसके ब्रेन पर जिस तरह की एक्टिविटीज हो रही थी, उसे देखकर डॉक्टर्स कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहते थे। वैसे भी अनामिका किसी मेंटल ट्रॉमा की वजह से कोमा में गई थी जो कि एक रेयर केस है और ऐसे में डॉक्टर्स नहीं चाहते थे कि अनामिका के आसपास कोई भी ऐसा पसंद जाए जिसे अनामिका पसंद नहीं करती या फिर उसकी वजह से अनामिका को हट हो। अनामिका सबसे ज़्यादा प्यार अपने बेटे से ही करती है, इसलिए डॉक्टर्स ने ध्रुव को ही अनामिका के पास रहने की एडवाइस दी थी, लेकिन इससे पहले कि ध्रुव कमरे के अंदर घुसता वहाँ माहेश्वरी फैमिली आ गई। आयशा भी अपनी फैमिली के साथ यहाँ सिंपैथी का दिखावा करने के लिए आई हुई थी, लेकिन उसे कहाँ पता था यहाँ मुसीबत पहले से ही उसका इंतज़ार कर रहा है। ध्रुव इस वक्त कमरे में अपनी माँ के पास जा रहा था, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र आयशा पर पड़ी उसके कदम अपने आप ठहर गए, क्योंकि उसे देखने के बाद ध्रुव को वो सब याद आने लगा जो उसने उसके साथ किया था कल। उसने आयशा पर भरोसा किया था, वो उसकी मीठी बातों के जाल में फंस गया था। अगर वो उस पर भरोसा करने की गलती नहीं किया होता तो शायद आज उसकी माँ की हालत ऐसी नहीं होती। आयशा ने ध्रुव का किडनैप इसलिए करवाया था क्योंकि ध्रुव के रहते उसका विराट को पाने का सपना कभी पूरा नहीं हो सकता था। ध्रुव उसके रास्ते का सबसे बाद कांटा था, इसलिए वो उसे मरवाना चाहती थी, लेकिन वो इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि रोमी के रहते हुए कोई भी ध्रुव को हौंत भी नहीं लगा सकता। वो तो कल इसलिए किडनैप करने में सफल हुई थी क्योंकि रोमी उस वक्त वहाँ मौजूद नहीं था। आयशा की नज़र भी अब ध्रुव पर पड़ चुकी थी और वो उसे यहाँ सही सलामत देखकर हैरान परेशान थी। एक पल को उसे लगा ये उसका कोई वहम है क्योंकि ध्रुव तो अभी उन किडनैपर्स के कब्जे में है, लेकिन जल्द ही उसे एहसास हुआ ये सचमुच ध्रुव ही है। आयशा को देखने के बाद ध्रुव के कदम अपने आप ही आयशा की ओर बढ़ गए। उसे इस वक्त आयशा पर बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि अगर वो उसका किडनैप नहीं करवाती तो उसकी मॉम को ट्रॉमा नहीं लगता और वो इस वक्त सही सलामत होती। आयशा ने जब देखा ध्रुव उसकी ओर ही आ रहा है तो घबराहट के मारे उसके पसीने छूटने लगे क्योंकि ध्रुव उसकी पोल खोल सकता था। उसे अब जल्दी ही कुछ करना होगा वरना उसके इतने सालों की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। उसने कितनी मुश्किल से विराट की मॉम का दिल जीता था, अब वो एक ही झटके में अपनी सालों की मेहनत पर पानी फिरने नहीं दे सकती। ध्रुव अब आयशा के सामने आकर खड़ा हो गया था और उसके आते ही आयशा उसके सामने झुक गई और अपनी आवाज में मिश्री घोलती हुई बोली, ध्रुव तुम ठीक तो हो ना बेटा? मुझे कल रात भर तुम्हारी फिक्र में नींद नहीं आई थी। I am sorry baby, मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। जरा देखो कितने प्यारे हो तुम, तुम दुनिया के सबसे अच्छे बच्चे हो। ध्रुव पर अब आयशा की मीठी बातों का असर कहाँ होने था, उसे किसी पागल कुत्ते ने थोड़ी काटा था जो वो फिर से आयशा की चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाएगा। ध्रुव ने कल आयशा का असली चेहरा साक्षात देखा था और वो कोई भोला बच्चा नहीं है, उसे अपनी गलतियों से सीखना आता है और वो दोबारा इस चालबाज लड़की की बातों में नहीं आ सकता। आयशा ने अब ध्रुव को गले लगा लिया और उसके कान में धीरे से बोली, अनु ने कहा था तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, हमेशा बड़ों का कहना मानते हो, तो मेरा कहना भी मानो। किडनैपिंग वाली बात तुम किसी को भी मत बताना। ओके बेबी। आयशा की बाहों में ध्रुव का दम घुटने लगा था, इसलिए उसने पूरी ताकत लगाकर आयशा को खुद से दूर धकेल दिया और सख्त लहजे में बोला, मैं कोई अच्छा बच्चा नहीं हूँ, मैं बुरे लोगों के लिए बहुत बुरा हूँ। ध्रुव के सडनली धक्का देने से आयशा खुद को संभाल नहीं पाई और फर्श पर गिर पड़ी। आयशा के नीचे गिरते ही अब सबका ध्यान आयशा और ध्रुव की ओर आकर्षित हो गया। कई लोगों ने ध्रुव को आयशा को धक्का देते हुए भी देख लिया था, इसलिए वे शॉकिंग स्टेज में चले गए थे। तभी वहां विराट की कजन सिस्टर निवेदिता आई और ध्रुव को अपने पास खींचते हुए बोली, शाबाश बेबी, बहुत अच्छा किया तुमने, ये तुम्हारी आयशा आंटी है जो जबरदस्ती हमारी फैमिली में घुसने की कोशिश कर रही है। ये बात निवेदिता ने इतना धीरे से कहा था कि इसे सिर्फ आयशा और ध्रुव ही सुन सकते थे। ध्रुव को तो निवेदिता की बातों से कोई मतलब ही नहीं था, लेकिन आयशा गुस्से से तमतमा गई थी। एक तो पहले ही इस छोटे बदतमीज लड़के ने उसे धक्का देकर सबके सामने उसका इंसल्ट किया था और अब ये उसके जले में नमक छिड़क रही थी। अब विराट का कजन भाई रवि भी वहां आ गया और आयशा को अपना हौंत देता हुआ बोला, गुस्ताखी माफ कीजिए मिस ब्यूटीफुल, एक्चुअली हमारा लिटिल प्रिंस इस वक्त अपसेट है, इसलिए उसने तुम्हारे साथ ऐसा बिहेव किया। I hope you understand. Ayesha को गुस्सा तो बहुत आ रहा था, लेकिन उसने अपना सारा गुस्सा पी लिया क्योंकि इसी में उसकी भलाई है। आयशा मुस्कुराती हुई, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा, बल्कि मुझे तो इस प्यारे से बेबी पर बहुत प्यार आ रहा है, देखो तो ये कितना क्यूट है, बिल्कुल विराट पर गया है। ये कहते कहते आयशा ने ध्रुव का हौंत पकड़ा और उसे अपने साथ एक ओर ले जाती हुई बोली, बेबी आओ मेरे साथ, हम उस बेंच पर बैठकर बहुत सारी बातें करेंगे। आयशा किसी तरह ध्रुव को बरगलाना चाहती थी और नहीं तो उसे डरा धमकाकर उसका मुंह बंद करवाना चाहती थी, क्योंकि अब तक वो समझ गई थी कि ये छोटा लड़का निहायती ढीठ है और आसानी से उसकी बातों में नहीं आएगा। लेकिन आयशा ने गलत अंदाजा लगाया था, ध्रुव ढीठ ही नहीं बल्कि गुस्सैल और रिवेंज लेने वालों में से भी है। जो भी उसके साथ बुरा करता है वो उन्हें किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ता, उनसे रिवेंज लेता ही है, फिर चाहे सामने वाला इंसान उससे छोटा हो या बड़ा। ध्रुव ने अब झटके के साथ आयशा से अपना हौंत छुड़ा लिया और गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, डोंट टच मी। ध्रुव का गुस्से भरा आवाज सुनकर वहां सब हक्के बक्के रह गए थे। अब तक सब अपने में ही लगे हुए थे, लेकिन अब ध्रुव ने वहां हर किसी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लिया था। आयशा की घबराहट अब और ज्यादा बढ़ गई थी क्योंकि ध्रुव कभी भी उसका पर्दाफाश कर सकता था, इसलिए उसने अब इमोशनल ड्रामा खेलते हुए कहा, तुम्हारी मॉम मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, इसलिए मुझे तुमसे भी अटैचमेंट हो गया है बेबी, प्लीज तुम बुरा मत लगाओ, अगर तुम कहते हो तो मैं तुझे हौंथ नहीं लगाऊंगी। तभी वहां प्रखर जी आ गए और ध्रुव को अपनी गोदी में उठाते हुए बोले, मेरा नन्हा शेर इतना गुस्सा नहीं करते बेटा, ये तुम्हारी आयशा आंटी है, तुम्हें इनके साथ ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए। प्रखर जी की बात सुनकर ध्रुव उन्हें कुछ कहने ही वाला था कि आयशा ने घबराते हुए प्रखर जी की गोदी से ध्रुव को जबरदस्ती ले लिया और मुस्कुराती हुई बोली, को कोई बात नहीं अंकल, ये अभी बच्चा है। ध्रुव गुस्से से, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, ओके एंड आप मुझे अभी के अभी नीचे उतारो क्योंकि मुझे गोदी में उठाने का हक सिर्फ मेरी मम्मा का है। किसी ने भी नहीं सोचा था कि विराट का बेटा इतना एरोगेंट होगा, लेकिन पता नहीं क्यों ध्रुव का ऐसा बिहेवियर देखकर भी किसी को उस पर गुस्सा नहीं आ रहा था, बल्कि उस पर बेतहाशा प्यार आ रहा था। प्रखर जी अब मुस्कुराते हुए बोले, तुम्हारे तेवर देखकर मुझे अपने पिताजी की याद आ गई, वही गुस्सा वही तेवर तुमने तो साबित कर दिया। ओबरॉयज के खून की पहचान ही गर्म मिजाजी है। ध्रुव अब इन लोगों की अजीब अजीब सी बातें सुनकर ऊब चुका था। वो तो इन लोगों को इसलिए झेल रहा था क्योंकि ये विराट अंकल की फैमिली है। आयशा ने ध्रुव को नीचे उतारने के बाद अपना आखिरी इक्का फेंकते हुए बड़े प्यार से कहा, बेटा मुझे तुमसे एक इम्पोर्टेंट बात करनी है, ये तुम्हारे मॉम के बारे में है। आयशा के मुंह से अपनी मॉम का जिक्र सुनते ही ध्रुव के दिमाग में तेजी से कई सारे विचार कौंधने लगे और उसे विचारों में यूं खोया देख आयशा मुस्कुरा उठी क्योंकि उसे लगा ध्रुव पर उसकी बातों का असर हो चुका है। लेकिन तभी ध्रुव ने सख्त लहजे में कहा, मुझे लगा था मेरी मम्मा इसलिए ट्रॉमा में चली गई क्योंकि आपने मेरा किडनैप करवाया था। आयशा घबराती हुई ध्रुव ध्रुव चिल्लाता हुआ, क्या किया है आपने मेरी मम्मा के साथ? ध्रुव के मुंह से किडनैपिंग वाली बात सुनकर वहां सबके होश उड़ चुके थे। विराट भी अभी अभी ही हॉस्पिटल की कुछ फॉर्मेलिटीज पूरी करके यहाँ आया था और आते ही उसने भी ध्रुव से किडनैपिंग वाली बात सुन ली थी। यहाँ मौजूद किसी को भी अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था और न ही वे ध्रुव पर यकीन कर पा रहे थे, लेकिन विराट को अपने बेटे पर 101% यकीन था। आयशा अब गुस्से से चिल्लाती हुई बोली, बदतमीज क्या बकवास कर रहे हो तुम? विराट उनके करीब जाता हुआ गुस्से से चिल्लाया, बकवास मेरा बेटा नहीं, बकवास तुम कर रही हो। ध्रुव के मुंह से किडनैपिंग वाली बात सुनकर वहां सबके होश उड़ चुके थे, किसी को भी अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था। तभी आयशा गुस्से से चिल्लाती हुई बोली, बदतमीज क्या बकवास कर रहे हो तुम? विराट उनके करीब जाता हुआ गुस्से से चिल्लाया, बकवास मेरा बेटा नहीं, बकवास तुम कर रही हो। आयशा घबराती हुई, आर यू मैड? तुम एक बच्चे की बातों पर कैसे यकीन कर सकते हो? निवेदिता गुस्से से, बच्चे मन के सच्चे होते हैं, तुम्हारी तरह चालबाज नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं था आयशा तुम इतनी गिर जाओगी, तुम्हें शर्म नहीं आई अपने मकसद के लिए एक मासूम बच्चे की बलि देते हुए। आयशा गुस्से से, तुम बकवास बंद करो, तुम्हें तो हमेशा से मुझसे जलन होती है, इसलिए तुम्हें अपनी खुन्नस निकालने का मौका मिल गया है। विराट गुस्से से तुम्हें छोड़ूँगा नहीं मैं। आयशा आयशा गुस्से से ये लड़का झूठ बोल रहा है। आयशा की बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि उसके गाल पर एक जोरदार तमाचा पड़ा जिसकी आवाज पूरे गलियारे में गूंज उठी। वहां मौजूद हर शख्स इस नज़ारे को देखकर मानो सदमे में जा चुका था, क्योंकि प्रज्ञा जी ने जिंदगी में पहली बार अपनी बेटी पर होंठ उठाया था। आयशा अब चीखती हुई बोली, मॉम। प्रज्ञा जी रोती हुई बोली, कहाँ कमी रह गई थी मेरी परवरिश और संस्कारों में है भगवान, ये मैंने किसे अपनी कोख से जन्म दे दिया। आयशा नम आंखों से, मॉम आज आपने इस झूठे और बदतमीज बच्चे के लिए मुझ पर होंठ उठाया, आपको मुझसे ज्यादा इस पर भरोसा है। प्रज्ञा जी रोती हुई, आज तुम्हारी वजह से इसकी माँ जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है, अगर उसे कुछ हो गया तो ये कैसे जिएगा अपनी माँ के बिना। प्रज्ञा जी की बात सुनकर विशाखा जी की आंखों से आंसुओं की धार बहने लगी। वे अब ध्रुव को अपने सीने से लगाती हुई बोली, अगर मेरी बहू को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। आयशा गुस्से से, ओह वाओ, अब मुझ पर अनामिका की मौत का भी इल्जाम लग रहे हैं। विराट चिल्लाता हुआ जुबान संभालकर, मेरी अनु अभी जिंदा है और बहुत जल्द उसे होश आ जाएगा, लेकिन अफसोस अब तुम्हें मरने से कोई नहीं बचा पाएगा। इतना कहकर विराट ने अपने गार्ड्स की ओर इशारा किया और इशारा मिलते ही उन लोगों ने फौरन आयशा को अपने शिकंजे में ले लिया। आयशा बहुत घबरा गई, उसके साथ साथ बाकी सब भी घबरा उठे थे, क्योंकि विराट कभी हवा में बातें नहीं करता, बल्कि वो जो बोलता है वो करता ही है। आयशा ने अब रोते हुए अपने डैड को पुकारा। डैड प्रशांत जी पहले ही विराट के करीब पहुंच चुके थे और अब वे वार्निंग देने वाले अंदाज में बोले, मेरी बेटी को एक खरोच भी नहीं आनी चाहिए। विराट ने भी गंभीर लहजे में कहा, मैं इसका वादा नहीं कर सकता, अगर मेरी अनु को होश आया तो मैं इसकी जान बख्श दूंगा और अगर मेरी अनु को होश नहीं आया तो आपकी बेटी के लिए आप कफन तैयार रखिए। विराट की बात सुनते ही प्रखर जी ने चिल्लाते हुए कहा, ये किस लहजे ने बात कर रहे हो तुम विराट? विराट नाराजगी से, आपके लिए आपकी दोस्ती जितनी प्यारी है उससे कई ज्यादा मुझे मेरे बेटे की जान प्यारी है। डैड, अगर इसे कुछ हो जाता तो मैं नामो निशान मिटा देता। माहेश्वरी की विशाखा जी नाराजगी से, विराट माफी मांगो अभी के अभी। विराट इमोशनल आवाज में, वेल अगर मेरी अनु को कुछ हुआ तो मैं सच में माहेश्वरीज का दुश्मन बन जाऊंगा। इतना कहकर विराट वहां से जाने लगा। ध्रुव पहले ही अनामिका के पास जा चुका था क्योंकि उसके लिए फैमिली ड्रामा से ज्यादा जरूरी उसकी माँ है। तभी एक मर्दाना आवाज वहां गूंजा, तुम ये कैसे भूल सकते हो कि तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड भी माहेश्वरी है। ये आवाज सुनते ही आयशा चहक उठी। भाई विराट ने बिना पीछे पलटे ही कहा, हमारी दोस्ती भी आयशा की जान नहीं बचा सकती। मोहित मोहित गहरी आवाज में, आंसू मेरी जान है और मैं अपनी बहन के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। इतना कहकर मोहित उन गार्ड्स को खा जाने वाली नजरों से देखने लगा क्योंकि वो अपनी बहन से दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करता है, चाहे उसकी बहन कितनी ही बिगड़ैल और बदतमीज क्यों ना हो। उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आयशा ने किसे अफेंड किया है, उसके लिए आयशा ऑलवेज सही होती है और वो उसकी हर जिद पूरी करता है, चाहे उसकी जिद जायज़ हो या नाजायज। चार साल पहले आयशा ने ही मोहित को ज्योति से ब्रेकअप करने को कहा था क्योंकि उसे लो क्लास की लड़की पसंद नहीं थी और मोहित ने बिना कोई सवाल किए आयशा की ये इच्छा पूरी कर दी थी। उसने एक बार भी नहीं सोचा ज्योति का क्या होगा, पर ब्रेकअप के कुछ दिनों बाद जब ज्योति ने उसे ये बताया था कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है तो उसके होश उड़ गए थे और फिर अचानक से उसके दिल में ज्योति लिए जज्बात जाग गए थे। उसने ज्योति से माफ़ी मांगी और उससे मिलने के लिए कनकपुरा भी गया, लेकिन जब वो उसके घर पर पहुँचा तो देखा वहाँ ताला लटका हुआ है। उसके बाद मोहित ने ज्योति से कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश की, उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिली और ना ही दोबारा कभी उससे कांटेक्ट हो पाया। विराट और अभय का भी कांटेक्ट अनामिका से टूट चुका था और वे दोनों भी अनामिका को जहां तहां ढूंढ रहे थे। उनमें से किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि दोनों बहनें आखिर कहाँ चली गईं, आखिर क्या हुआ उनके साथ। आयशा रोनी आवाज में, भाई देखो ना, इन गार्ड्स ने मुझे कितना कसकर पकड़ रखा है, मुझे दर्द हो रहा है, भाई please get them away from me. Ayesha की बात सुनते ही मोहित ने सिर्फ दो ही घूसे में विराट के दोनों बॉडीगार्ड्स को घायल कर दिया था। आयशा उन गार्ड्स के चंगुल से छूटते ही मोहित के गले लग गई, लेकिन मोहित ने फौरन आयशा को खुद से दूर कर दिया और तेजी से विराट की ओर जाने लगा, जो कुछ दूर खड़ा उसे ही देख रहा था। विराट के करीब पहुंचते ही मोहित ने गहरी आवाज में कहा, ध्रुव की मॉम कौन है? विराट ने चिढ़ते हुए कहा, ओह कम ऑन ब्रो, तुम्हें अच्छे से पता है सब। मोहित तो तुमने अपनी जिद पूरी कर ही ली। विराट गहरी आवाज में, जिद नहीं जुनून है वो मेरी, और अगर उसे कुछ हुआ तो सच में मैं अपनी दोस्ती भी भूल जाऊंगा। ये सुनते ही मोहित ने घूरकर उसे देखा, ऐसा लग रहा था जैसे उसकी आंखों से आग निकल रही है, पर विराट को उसके घूरने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, बल्कि उसने उल्टा मोहित पर सवाल दाग दिया, ज्योति कहाँ है? मोहित, यही सवाल मैं तुमसे पूछूं तो विराट ज्योति के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, मुझे नहीं। मोहित, ये तो सिर्फ अनु ही जानती है ज्योति कहाँ है, और तुमने मुझे इतने दिनों से बताया क्यों नहीं कि तुम अनु के शांत हो विराट, क्योंकि मैं नहीं चाहता था पहले की तरह तुम फिर कोई हरकत करो। मोहित हंसते हुए, तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैंने ही तुम्हें आइडिया दिया था अनु से अभय बनकर बात करने के लिए। विराट, वो एक गेम था। मोहित हंसता हुआ, लड़की के जज्बातों से खेलने का गेम। विराट सख्त आवाज में, लेकिन मैंने अनु के इमोशंस से नहीं खेला। मोहित मुस्कुराते हुए, वो इसलिए क्योंकि तुम उसके जिस्म से खेलना चाहते थे। विराट गुस्से से, अनु से प्यार किया है मैंने। विराट अब गुस्से से उसे घूरता हुआ वहां से जाने लगा, लेकिन कुछ कदम चलते ही वो पीछे पलटा और एक डेविल स्माइल के साथ बोला, क्या तुमने ज्योति का एडवांटेज नहीं लिया था? वो भी तो खूबसूरत थी एंड लास्ट टाइम वो प्रेग्नेंट भी थी। ये सुनते ही मोहित के होठों से एकाएक मुस्कान गायब हो गई। वो अब गहरी नजरों से विराट को देखते हुए बोला, सिर्फ अनु जानती है ज्योति कहाँ है, मुझे अनु से मिलना है। विराट सख्त लहजे में नहीं मिल सकते तुम, अनु कोमा में है। मोहित हैरानी से अनु कोमा में है। विराट गुस्से से, और इसकी वजह तुम्हारी वो घटिया बहन है। I swear अगर मेरी अनु को कुछ हुआ तो मैं उसकी जान ले लूंगा। मोहित ने अब आयशा की ओर देखा जो मॉम डैड के पास खड़ी थी और उन्हें ही देख रही थी। विराट दुआ करो तुम्हारी बहन की जिंदगी बच जाए। मोहित उसकी जिंदगी तुम्हारे हवाले है, उसके साथ जो करना है करो। इतना सुनना था कि विराट फटी फटी आंखों मोहित की ओर देखने लगा। उसे अपने कानों पर यकीन ही नहीं हो रहा था। मोहित ने आयशा ये लिए ये वर्ड्स कहा है। विराट हैरानी से, तुम्हें पता भी है तुम क्या कह रहे हो मोहित? आयशा की वजह से आज ज्योति और मेरा बच्चा मेरे साथ नहीं है। विराट मुस्कुराते हुए, लगता है बहन से ज्यादा प्यार गर्लफ्रेंड से हो गया है। मोहित ने उसकी बातों को इग्नोर कर दिया और अनामिका के कमरे की ओर बढ़ता हुआ बोला, मुझे अनु को देखना है। विराट उसे रोकने ही वाला था कि अचानक उसका सिर घूमने लगा, ना जाने क्यों उसे चक्कर आ रहा था। विराट को चक्कर खाता देख बाकी सब घबराते हुए उसके पास आ गए। मोहित ने फौरन उसे एक बेंच पर बिठा दिया और डॉक्टर को आवाजें लगाने लगा। कुछ देर बाद विराट को इमरजेंसी रूम में ले जाया गया। वो अब बेहोश हो चुका था। ध्रुव भी विशाखा जी के रोने और चिल्लाने की आवाज सुनकर बाहर आ गया था और इस वक्त वो शीतल आंटी और जूही के साथ इमरजेंसी रूम के सामने खड़ा था। उसे समझ नहीं आ रहा था सब इतना परेशान क्यों है, इसलिए वो जूही से सवाल किए जा रहा था। इस वक्त सबका ध्यान विराट पर था, इसलिए किसी ने गौर नहीं किया। अनामिका के कमरे में कोई घुस गया है। कुछ देर पहले ध्रुव अपनी मॉम से बातें कर रहा था क्योंकि डॉक्टर ने उसे ऐसा करने को कहा था, लेकिन अनामिका ध्रुव के किसी भी बात पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रही थी, बस खामोशी से गहरी नींद में सोई हुई थी। अनामिका को इस तरह गहरी नींद में सोते देखकर उस शख्स ने अपने दिल पर हौंस रख लिया जो अभी अभी इस कमरे में घुस आया था। दरअसल अनामिका को देखकर उस शख्स को 100 साल पहले की वो गमगीन शाम याद आ गई थी जिस शाम उसकी रोज ने हमेशा के लिए अपनी आंखें बंद कर ली थी। जितने लोगों ने भी उस वक्त रोज को देखा था सबको ऐसा लग रहा था जैसे वो प्यारी सी लड़की अभी मरी नहीं है बल्कि गहरी नींद में सोई हुई है और कुछ ही देर में वो उठ जाएगी। लेकिन ये सिर्फ एक खूबसूरत वहम था क्योंकि मरने वाला इंसान कभी अपनी आंखें नहीं खोलता। आज 100 साल बाद अनामिका उर्फ रोजमेरी बिल्कुल उसी शाम की तरह गहरी नींद में सोई हुई है। फर्क सिर्फ इतना है कि आज उसके पेट में खंजर नहीं घुसा है और ना ही उसके कपड़े खून से लथपथ है, लेकिन फिर भी उसकी जान खतरे में है और अगर उसने कुछ देर में अपनी आंखें नहीं खोली तो हो सकता है वो बिल्कुल 100 साल पहले की तरह हमेशा के लिए सो जाएगी, दोबारा अपनी रोज को खोने के ख्याल से। रोमी घबरा उठा था, यहाँ तक कि आज उसकी धड़कनें भी नॉनस्टॉप धके जा रही थी क्योंकि आज उसके पास एक ज़िंदा वजूद मौजूद था। जी हाँ, वो शख्स जो अभी अभी कमरे में घुस आया था वो कोई और नहीं बल्कि रोमियो था, जिसने अपनी प्रेमिका की जान बचाने के लिए नियति के खिलाफ जाकर किसी ज़िंदा इंसान के शरीर में प्रवेश किया था। रोमी ने अब समय न गंवाते हुए तत्काल अपने होंठ अनामिका के माथे पर रख दिया और अपनी आँखें बंद कर ली। कुछ देर बाद उसके होंठ से सफ़ेद और नीला प्रकाश निकलने लगा और अनामिका के माथे के अंदर प्रवेश करने लगा। इसी के साथ ही अनामिका की ब्रेन में तेज़ी से कुछ मूवमेंट होने लगी। साथ ही साथ उसके ब्रेन से स्ट्रेस लेवल धीरे धीरे कम होने लगा। कुछ देर बाद सब कुछ सामान्य हो गया था। अब रोमी के हाथों से भी प्रकाश पुंज निकलना बंद हो गया था और अनामिका की बॉडी में भी अब मूवमेंट होने लगी थी, लेकिन रोमी की हालत अब काफी खराब हो गई थी क्योंकि उसने अपनी आधे से ज्यादा एनर्जी खर्च कर दिया था, जिसे फिल करने में उसे कई दिन लगने वाले हैं। रोमी अभी खुद को संभालने की कोशिश कर ही रहा था कि तभी उसके कानों में एक मीठी सी आवाज आई, कौन हो आप? ये आवाज सुनते ही रोमी की जान में जान आ गई क्योंकि ये उसकी जान की आवाज थी। अब वो अनामिका के नजदीक चला गया और उसकी आँखों में देखता हुआ बोला, क्या तुम मुझे देख सकती हो? अनामिका ने अजीब सा मुंह बनाकर कहा, आप कोई भूत थोड़ी हो जो मैं आपको देख ना सकूंगी। ये सुनते ही रोमी की बाँछें खिल गई क्योंकि आज 100 साल बाद उसकी रोज ने उसे देखा था। अनामिका ने फिर से सवाल किया, आप कौन हैं और मैं यहाँ हॉस्पिटल में क्या कर रही हूँ? रोमी ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरा नाम रोमियो मामा, मेरा मतलब मैं मोहित माहेश्वरी हूँ। रोमी आज बहुत खुश था क्योंकि एक सदी बाद आज उसकी प्रेमिका ने उसे देखा था। भले ही उसके पास उसके खुद का शरीर नहीं है, लेकिन फिर भी वो खुश है क्योंकि अब वो अपनी रोज को छू सकता है, उसे गले लगा सकता है, उसे चूम सकता है, उसकी गोदी में सिर रख सकता है और हर वो चीज कर सकता है जो एक जिंदा इंसान कर सकता है। हालांकि किसी आत्मा का किसी के शरीर में प्रवेश करना नियति के खिलाफ है और शायद रोमी को इस दुस्साहस का दंड भी मिल सकता है, लेकिन रोमी डरता नहीं है किसी भी दंड और यातना से और ना ही उसे कोई पछतावा है क्योंकि उसने अपनी प्रेमिका की जान बचाने के लिए ऐसा किया है। होश में आते ही अनामिका ने सबसे पहले रोमी उर्फ मोहित को देखा जो पास ही एक चेयर पर अपना सर पकड़कर बैठा हुआ था। उसके हाव भाव देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उसके सिर में तेज दर्द है या फिर उसे चक्कर आ रहा है। चक्कर से याद आया, कुछ देर पहले विराट को रोमी ने ही बेहोश किया था क्योंकि वो उसे उसकी रोज के पास जाने नहीं दे रहा था, पर जल्द ही उसे होश भी आ जाएगा क्योंकि रोमी ने उसे कुछ वक्त के लिए ही मूर्छित किया है। अब अनामिका अपनी बेहोशी कोमा से पूरी तरह बाहर निकल चुकी है, उसका शरीर भी अब हिल डुल सकता है और वो बिल्कुल पहले की तरह स्वस्थ है, पर उसे अभी तक ये समझ नहीं आया है कि वो हॉस्पिटल में क्यों है और ये अनजान लड़का कौन है जो अपना नाम मोहित माहेश्वरी बता रहा है। काफी देर तक याद करने के बाद भी जब अनामिका को मोहित याद नहीं आया तो उसने खींचते हुए कहा, मैं आपको नहीं जानती हूँ और जहाँ तक मुझे याद है मैं मोहित नाम के किसी शख्स से आज तक मिली नहीं हूँ। अनामिका की बात सुनकर रोमी उसके करीब आ गया और उसकी आंखों में देखता हुआ अपनी रियल आवाज में बोला, क्या तुम सचमुच मुझे नहीं जानती हो? इस बार अनामिका ने गौर से मोहित की आंखों को देखा। उसकी आंखों का रंग दुनिया की सबसे रेयरेस्ट आई कलर यानी ग्रीन कलर की थी। अनामिका ने अपनी जिंदगी में पहली बार हरे आंखों वाला लड़का देखा था और जहां तक उसे पता है पूरी दुनिया में सिर्फ टू परसेंट लोगों के पास ही ग्रीन आईज है। इसका मतलब वो लकी है जो दुनिया के सबसे रेयरेस्ट पर्सन को देख रही है। अनामिका की नज़र तो अब मोहित की आंखों से हट ही नहीं रही थी। ना जाने इन आंखों में कैसी कशिश थी कि वो खुद को उनमें डूबने से रोक नहीं पा रही थी। ना जाने उसे ऐसा क्यों लग रहा था जैसे वो इन आंखों को जानती है। सिर्फ अनामिका ही नहीं बल्कि रोमी भी इस वक्त अनामिका की झील सी नीली आंखों में डूब चुका था, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो एक सदी पहले रोजमेरी की आंखों में डूब गया था। तभी अचानक वो बेखुदी की आलम में अनामिका से बोला, मैं दीवाना हूँ सदियों से तुम्हारी इन आंखों का, मुझे आज भी याद है वो असर तुम्हारी पहली नजर का सचमुच बुरा हश्र हुआ था मेरे इस मासूम दिल का। ये सुनते ही अनामिका की आंखें बड़ी बड़ी हो गई और ना जाने क्यों उसकी धड़कनें भी एकाएक बढ़ गई थी। वो हसीन शाम रोमी कभी नहीं भूल सकता। तारीख तो याद नहीं, लेकिन वो ठंड का समय था जब बेंगलोर के एक फेमस कॉफी हाउस में कारोबारियों के लिए जलसा का आयोजन किया गया था, जिसमें बेंगलोर शहर के नामी गिरामी लोग आने वाले थे। रोमी भी अपने पिता के साथ उस जलसे में शामिल होने के लिए गया था। रोजमेरी के पिता सर आमोस मार्टिन भी एक नामचीन कारोबारी थे और उस शाम जलसे में वे अपनी इकलौती बेटी को भी लेकर आए थे, क्योंकि रोजमेरी ने अपने पिताजी से जलसे में आने की जिद की थी और वे अपनी बेटी की हर जिद पूरी करते थे। शुरुआत में तो रोजमेरी को जलसे में बैठकर बड़ा मजा आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया उसे वहां बोरियत फील होने लगी और वो अपनी बोरियत दूर करने के लिए इधर उधर नजरें फिराने लगी। ओलिवर जॉनसन रोमी का मित्र की नज़र पूरे जलसे के दौरान रोजमेरी पर ही जमी हुई थी। पहली ही नज़र में वो उसकी खूबसूरती का ऐसा दीवाना हो गया था कि पल भर में ही वो उसे पाने के सपने देखने लगा था। रोमियो भी ओलिवर की बगल वाली सीट पर बैठा हुआ था, लेकिन उसका पूरा ध्यान जलसे में चल रही जरूरी वार्तालाप पर केंद्रित थी। उसने अब तक एक नज़र भी रोजमेरी को देखा नहीं था और उसे पसंद भी नहीं था ऐसे छिछोड़ों की तरह लड़कियों को घूरना। हालांकि ओलिवर ने कई दफा रोमी को इत्तला भी किया कि यहाँ एक बेहद ही खूबसूरत लड़की मौजूद है, उसे बस एक नजर ही देख लो, अगर दीवाना ना हो जाओ तो कहना। पर रोमी को ओलिवर की इन बकवास बातों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। रोजमेरी ने तो रोमियो को तभी देख लिया था जब वो अपने से बड़े उम्र के कारोबारियों के समक्ष पूरी दक्षता के साथ अपनी बातें रख रहा था। वो जरा भी विचलित नहीं था, पूरी एकाग्रता से अपना काम कर रहा था, जबकि उसके ही उम्र के नौजवानों का ध्यान काम पर न होकर रोजमेरी पर जमी हुई थी। लेकिन रोजमेरी की नजरें तो रोमी पर जमी हुई थी। जब से उसने रोमियो को देखा था उसकी नजरें उससे हट ही नहीं रही थी, बल्कि वो उसकी ग्रीन आंखों में कहीं खोसी गई थी। जलसा समाप्त होने के बाद जब रोजमेरी के पिता सर एमोस मार्टिन ने वहां मौजूद लोगों से अपनी बेटी का परिचय करवाया, तब रोमी ने पहली बार रोजमेरी की ओर देखा और उसे देखते ही वो अपनी पलकें झपकाना भूल गया। यहाँ तक कि उसे अपनी धड़कनें अपनी कानों में सुनाई देने लगी थी। रोमी अनामिका की आंखों में देखते हुए अपनी खूबसूरत अतीत की यादों में पूरी तरह खो चुका था और अनामिका भी ये भूल चुकी थी कि उसके सामने मौजूद शख्स उसके लिए अनजान है। ये सुनते ही अनामिका के होठों पर ना जाने क्यों मुस्कुराहट आ गई और वो रोमी से कुछ कहने ही वाली थी कि तभी किसी ने जोर से कमरे का दरवाजा खोला और चिल्लाते हुए कमरे के अंदर दाखिल हुआ, मैंने तुमसे कहा था ना अनु कोमा में है, फिर भी तुम। इसके आगे के शब्द उस शख्स के गले में ही अटक गई क्योंकि उसकी नजर अनामिका पर पड़ चुकी थी जो इस वक्त बेड पर बिल्कुल सही सलामत बैठी हुई थी। ये विराट था जिसे अभी अभी ही होश आया था और होश में आते ही वो डायरेक्ट यहाँ चला आया था क्योंकि वो जानता था मोहित जरूर अनामिका के कमरे में ही गया होगा और वो नहीं चाहता था कि मोहित की वजह से अनामिका को कोई प्रॉब्लम हो। वैसे भी इस वक्त अनामिका की हालत क्रिटिकल है। सडनली विराट के आ जाने से अनामिका चौंक गई थी, पर इससे पहले कि वो विराट से या मोहित से कुछ कहती, विराट आकर अनामिका के गले लग गया और इमोशनल होकर कहने लगा, बेबी तुम्हें होश आ गया, अब कैसा फील कर रही हो तुम? तुम्हें कहीं पेन तो नहीं हो रहा है ना? डॉक्टर डॉक्टर जल्दी आओ, अनु को होश आ गया है। विराट को अनामिका से यूं चिपकता देख रोमी की मुट्ठियां कस गई। अब वो गुस्से से विराट की ओर बढ़ने लगा, लेकिन उससे पहले ही अनामिका ने विराट को खुद से दूर धकेल दिया और हड़बड़ाती हुई बोली, कका कौन है आप, दूर रहिए मुझसे। अनामिका की बात सुनते ही विराट के होश उड़ गए, यहाँ तक कि रोमी के भी हैरान हो गया। तभी वहां ध्रुव भी आ गया और जब उसने अनामिका को देखा तो खुशी से उछलते हुए उससे लिपट गया और रोते हुए अपनी फीलिंग बयां करने लगा, मम्मा आई लव यू, मम्मा आई लव यू. अनामिका तो हैरान थी इस बच्चे को देखकर क्योंकि वो इसे नहीं पहचानती थी, ऊपर से वो उसे मम्मा कह रहा है। आखिर यहाँ चल क्या रहा है? अनामिका के तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। ध्रुव ने फिर कहा, मैं बहुत डर गया था मम्मा, मुझे लगा था मैंने आपको खो दिया है। ध्रुव की बात खत्म होते ही अनामिका ने ध्रुव को खुद से अलग किया। उसके बाद नर्म लहजे में बोली, बेटा आपको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, मैं आपकी मम्मा नहीं हूँ। ये सुनते ही सबके पैरों तले से जमीन खिसक गई। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि अनामिका ऐसी बहकी बहकी बातें क्यों कर रही है। विराट ने अब अनामिका के बालों पर होंठ फेरते हुए कहा, अनु ये तुम कैसी बातें कर रही हो? ध्रुव दोबारा अनामिका से लिपट गया। वो अब एक पल के लिए भी अपनी माँ से दूर नहीं रह सकता था। वैसे भी पिछले कई घंटे उसने बहुत तकलीफ में काटी थी। पहले उन किडनैपर्स ने उसे टॉर्चर किया और फिर बाद में उसकी मॉम कोमा में चली गई। विराट ने अब तक डॉक्टर्स को बुला लिया था और जब डॉक्टर्स की टीम ने अनामिका की जांच की और उससे बातें करके उसका हाल चाल जाना तो उन्हें पता चला कि अनामिका ने अपना याददाश्त खो दिया है, लेकिन इत्मीनान की बात यह है कि उसने अपनी पूरी याददाश्त नहीं खोई है, बल्कि पिछले कुछ सालों की यादें ही उसकी मेमोरी से डिलीट हुई है, यानी वो अपनी ज़िंदगी में फाइव साल पीछे चली गई है जब वो कनकपुरा में रहा करती थी। कुछ ही देर में अनामिका के टेस्ट रिपोर्ट भी आ गए थे और रिपोर्ट देखकर डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा हैरान थे, क्योंकि रिपोर्ट में साफ साफ जाहिर हो रहा था कि अनामिका का ब्रेन पूरी तरह स्वस्थ है। नर्व सेल्स जो पहले क्षतिग्रस्त और कमजोर था अब पूरी तरह रिकवर हो चुका है, वो भी कुछ घंटों के दौरान ही डॉक्टर्स के लिए ये किसी चमत्कार से कम नहीं था। उन्होंने अपने अब तक के करियर आज तक ऐसा केस नहीं देखा था। डॉक्टर की परमिशन मिलने के बाद सब अनामिका से मिलने के लिए कमरे में चले गए। अब अनामिका की जान को कोई खतरा नहीं था, इसलिए सब एक साथ उससे मिल सकते थे, लेकिन अनामिका इतने सारे लोगों को देखकर अनकंफर्टेबल हो गई थी। ऊपर से ये लोग उसके लिए अनजान थे, वो इनमें से किसी को भी नहीं पहचान पा रही थी। डॉक्टर्स ने कहा था अनामिका की याददाश्त परमानेंटली नहीं गई है, धीरे धीरे उसे सब याद आ जाएगा या हो सकता है उसे एकाएक सब कुछ याद आ जाए, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि उसे कब याद आएगा सब कुछ। उसे एक साल का वक्त भी लग सकता है, दो साल भी लग सकता है, छह महीने या फिर आज ही उसे सब याद आ सकता है। इसलिए विराट और ध्रुव अनामिका को कई घंटों तक उसकी पिछली यादें याद दिलाने की कोशिश कर रहे थे। उनके अलावा कई लोगों ने अपनी अपनी कोशिशें की, लेकिन बहुत याद करने के बाद भी अनामिका को कुछ याद नहीं आया, बल्कि दिमाग में प्रेशर पड़ने की वजह से उसके सिर में दर्द होने लगा था। उसके बाद डॉक्टर ने सबको फटकार लगाई कि वे उनके पेशेंट को परेशान न करे। वैसे भी अनामिका अभी अभी ही कोमा से बाहर आई है, ऐसे में उसकी हालत अभी भी पूरी तरह स्थिर नहीं है। उसकी याददाश्त जब आनी होगी तब आ ही जाएगी। फिलहाल सबको ये ध्यान रखना होगा कि पेशेंट के ब्रेन में किसी भी तरह का कोई स्ट्रेस ना हो। ध्रुव की आंखों से आंसू रुक ही नहीं रहा था, क्योंकि अनामिका ने उसे अपना बेटा मानने से साफ इनकार कर दिया था और अब तो वो ध्रुव को अपने पास आने भी नहीं दे रही है, क्योंकि वो ध्रुव के मुंह से अपने लिए मम्मा सुनकर फ्रस्ट्रेट हो गई है। ध्रुव का इस दुनिया में उसकी माँ के अलावा और कोई भी नहीं है और अब तो उसकी माँ ने भी उसे अपना बेटा मानने से इनकार कर दिया है। बेचारा ध्रुव पता नहीं इस वक्त उसके दिल पर क्या बीत रही होगी, लेकिन अनामिका को इस वक्त ध्रुव की कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि वो सचमुच ध्रुव को भूल चुकी है। यहाँ तक कि विराट भी उसे याद नहीं है, पर हाँ अभय उसे याद है। दरअसल पाँच साल पहले की जिस टाइम पीरियड को वो अभी जी रही है उसके हिसाब से फेसबुक पर अभी अभी ही उसका एक दोस्त बना है जिसका नाम अभय है और उन दोनों की चैट पर काफी बातें भी होती है। शायद वो बेंगलुरु में रहता है और वो भी उसके जैसे ही एक स्टूडेंट है और कमाल की बात तो ये है कि वो भी उसकी तरह कॉमर्स का स्टूडेंट है, इसलिए स्टडी से रिलेटेड उनकी सबसे ज्यादा बातें होती है। अभी कुछ दिनों पहले ही अनामिका को फाइनेंशियल अकाउंट में एक टॉपिक समझ नहीं आ रही थी। उसके कॉलेज के प्रोफेसर ने भी इस टॉपिक को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया था, लेकिन अभय ने उसे इस टॉपिक को इतनी इजी वे में समझाया कि अनामिका पल भर में ही सब कुछ समझ गई। इसके अलावा इन दिनों ज्योति दी ने अपनी रेगुलर स्टडी छोड़ दी है ताकि वे फुल टाइम जॉब कर सके, पर उन्होंने अनामिका को अब पार्ट टाइम जॉब करने से मना कर दिया है ताकि वो अपना पूरा फोकस पढ़ाई पर लगा सके और अनामिका भी पूरी शिद्दत के साथ अपनी स्टडी में जुट गई है। उसका अब सिर्फ एक ही मकसद है, अपने आप को इतना काबिल बनाना कि उसे हाई लेवल जॉब मिल सके जिससे वो अपनी ज्योति दी को एक अच्छी जिंदगी दे पाएगी। आजकल अनामिका की जिंदगी में यही सब चल रहा है, लेकिन ये अचानक ध्रुव, विराट और ओबरॉय फैमिली उसकी जिंदगी में कहाँ से आ गए उसे समझ नहीं आ रहा था। डॉक्टर्स कह रहे हैं उसकी याददाश्त चली गई है, क्या ये सच है? क्या सचमुच उसकी याददाश्त चली गई है? अभी अभी उसने कैलेंडर भी तो देखा था, दिसंबर 2023 चल रहा है। अभी इससे साफ होता है कि वो अपनी जिंदगी में फाइव साल आगे बढ़ गई है। अनामिका को अब यकीन होने लगा था कि सचमुच उसकी याददाश्त चली गई है, लेकिन जब तक वो अपनी ज्योति दी से कंफर्म नहीं कर लेती तब तक उसे पूरी तरह इस बात पर यकीन नहीं हो सकता। लेकिन लेकिन ज्योति दीदी इस वक्त कहाँ है? इतने वक्त में उसने एक बार भी अपनी ज्योति दी को नहीं देखा है। क्या उन्हें अभी तक नहीं पता है कि वो हॉस्पिटल में है? क्या किसी ने उन्हें खबर नहीं दिया? कहीं ऐसा तो नहीं कि वो बेचारी उसे ढूंढ ढूंढ कर परेशान हो रही होगी और मुझे ना पाकर उसने अपनी हालत रो रो कर खराब कर लिया होगा। ओबरॉय फैमिली के ज्यादातर सदस्य अब तक जा चुके थे, केवल यंगस्टर्स ही यहाँ रुके हुए थे। इसके अलावा जूही भी यहाँ मौजूद थी और इस वक्त वो अनामिका के करीब ही बैठी थी। तभी अनामिका ने जूही से पूछा, मेरी दीदी अब तक हॉस्पिटल नहीं आई है क्या? जूही को समझ नहीं आया कि वो अनामिका को क्या जवाब दे, इसलिए उसने विराट की ओर देखा जो पास में ही एक चेयर पर बैठा हुआ था। विराट ने बहाना बनाते हुए ज्योति किसी काम से शहर से बाहर है इसलिए वो नहीं आ पाएगी। अनामिका, आप झूठ बोल रहे हैं, अगर मेरी दी को पता चल गया कि मैं हॉस्पिटल में हूँ तो वे अपना सारा काम धंधा छोड़कर मुझसे मिलने आ जाएगी। विराट, नहीं अनु, ये सच है। अनामिका प्लीज मेरी बात करवा दीजिए दीदी से, मुझे उनके बिना अच्छा नहीं लग रहा है कुछ। विराट समझाते हुए, अनु हम हैं ना तुम्हारे पास, तुम खुद को अकेला मत समझो, पूरी ओबरॉय फैमिली तुम्हारी है। अनामिका, आप लोग कौन हैं मुझे नहीं पता, मेरी फैमिली में सिर्फ मैं और मेरी दीदी ही है। ध्रुव इमोशनल होकर, मम्मा आपकी फैमिली में मैं भी तो हूँ, आप मुझे कैसे भूल सकती हो? जूही समझाते हुए, हाँ अनु, ध्रुव बिल्कुल सही कह रहा है, फाइव साल बहुत होते हैं और इन पाँच सालों में तुम्हारी लाइफ बहुत बदल गई है। अब तुम्हारी फैमिली में ध्रुव भी है, वो तुम्हारा बेटा है और तुम उससे बहुत प्यार करती हो। अनामिका चिढ़ते हुए, मैंने कितनी बार कहा है आप लोगों से ध्रुव मेरा बेटा नहीं है, आप सब उसे जबरदस्ती मुझ पर क्यों थोप रहे हो? ध्रुव सिसकते हुए, मम्मा ऐसा मत कहिए, मैं आपका बेटा हूँ। माँ विराट, अनु प्लीज समझने की कोशिश करो, ध्रुव सचमुच तुम्हारा और मेरा। अनामिका ने विराट की बात काटते हुए कहा, ओके, मैं मान लूँगा, ध्रुव मेरा बेटा है, लेकिन तब जब मेरी ज्योति दी खुद मुझे ये बताएँगी जूही। परेशान होकर ज्योति दी नहीं आ सकती, अनु अनामिका मुझे मेरी दी से मिलना है, कोई उन्हें यहाँ बुला दो प्लीज़। किसी ने भी अनामिका को कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। अब अनामिका उतावली होकर अपने आसपास देखती हुई बोली, मुझे दीदी से मिलना है, मुझे मेरी ज्योति दीदी से मिलना है। विराट परेशान होकर रिलैक्स, अनु तुम ऐसे टेंशन लेने लग जाओगी तो तुम्हारी तबीयत और खराब हो जाएगी। अनामिका ने अब अपने साइड में बैठी जूही से मुखातिब होकर कहा, मुझे अपना दीजिए। जूही ने फौरन अनामिका को अपना फोन दे दिया। उसके बाद अनामिका जल्दी जल्दी ज्योति का नंबर डायल करने लगी, लेकिन कई कोशिशों के बाद भी ज्योति से उसका कॉल कनेक्ट नहीं हो पाया। हर बार उसका नंबर बंद आ रहा था। अनामिका अब घबरा उठी और अपनी जगह से उठती हुई बोली, उनका फोन बंद क्यों आ रहा है? कहीं वो किसी प्रॉब्लम में तो नहीं है? हे भगवान, उनकी रक्षा कीजिए, कहीं चाचा चाची ने तो उनके साथ कुछ नहीं किया। ये कहते कहते वो बेड से नीचे उतर गई और फुर्ती के साथ दरवाजे की ओर कदम बढ़ाने लगी, पर विराट ने उसे पकड़ लिया और दोबारा उसे बेड पर बिठा दिया। अनामिका जिद करती हुई, प्लीज मुझे जाने दीजिए यहाँ से, मुझे घर जाना है। विराट प्यार से अनामिका को गले लगाते हुए बोला, आज शाम तुम्हें हॉस्पिटल से छुट्टी मिल जाएगी, उसके बाद हम अपने घर जाएँगे। अनामिका गुस्से से, आप समझते क्यों नहीं, मुझे अभी जाना है घर। तभी ध्रुव अनामिका के इर्द गिर्द अपनी बाहें लपेटते हुए बोला, मम्मा शांत हो जाइए, डॉक्टर अंकल ने कहा था आपको जितना हो सके उतना खुश रहना है। अनामिका ध्रुव को खुद से दूर धकेलकर चिल्लाती हुई बोली, डोंट कॉल मी मॉम, मैं तुम्हारी मॉम नहीं हूँ, आइंदा मुझसे चिपकने की कोशिश भी मत करना। आज तक अनामिका ने ध्रुव से इस लहजे में कभी बात नहीं किया था, इसलिए ध्रुव का दिल टूट गया और वो रोता हुआ कमरे से बाहर भाग गया। विराट उसके पीछे जाता हुआ बोला, बेटा रुको। पर ध्रुव रुका नहीं, बल्कि दौड़ते हुए हॉस्पिटल के बाहर जाने लगा। अनामिका को रियलाइज हुआ उसने अभी अभी एक छोटे बच्चे का दिल दुखाया है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। बेचारा बच्चा कैसे रोते हुए गया है वो यहाँ से। विराट गुस्से से माना कि तुम्हारी याददाश्त चली गई है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम एक मासूम बच्चे को इस तरह से ट्रीट करो। आइंदा कभी मेरे बेटे से ऊंची आवाज में बात मत करना। इतना कहकर विराट वहां से चला गया, लेकिन कुछ ही देर में वो वापस आ गया और अनामिका को गले लगाते हुए बोला, I am sorry जान, मुझे तुम पर गुस्सा नहीं करना चाहिए था। इस बार अनामिका भी विराट के गले लग गई और रोती हुई बोली, मुझे मेरी दी के पास ले चलो। अनामिका से मिलने के बाद शीतल आंटी अपने घर आ गई थी और नहा धोकर लंच करने के बाद फिर से कहीं जाने की तैयारी कर रही थी। अब दोपहर हो चुका था और उनके पास अब ज्यादा वक्त नहीं था, इसलिए उन्हें जल्दी निकलना होगा ताकि शाम होने से पहले किसी भी हाल में वे उनके पास पहुंच सके जिसके पास वे अनामिका के साथ जाना चाहती थी। अनामिका तो अब शीतल आंटी को भी भूल चुकी है, लेकिन शीतल आंटी अनामिका का स्नेह और अपनत्व कभी नहीं भूल सकती। भले ही अनामिका और शीतल आंटी का खून का रिश्ता नहीं है, लेकिन उनके बीच की बॉन्डिंग सगी माँ बेटी जैसी बन गई है। अनामिका ने हमेशा उन्हें माँ की तरह ट्रीट किया था। एक बार तो जब घर पर कोई नहीं था और शीतल आंटी अचानक बीमार पड़ गई थी, तब पूरी रात जागकर उसने उनकी सेवा की थी और उसके बाद से शीतल आंटी के दिल में अनामिका के लिए अलग तरह का प्यार पनपने लगा था। शायद इसे ममता भी कह सकते हैं। अब दोपहर के टू बज चुके थे। शीतल आंटी घर पर किसी को खबर दिए बिना ही अपने ड्राइवर के साथ उस जगह के लिए रवाना हो चुकी थीं और शायद उन्हें वहां पहुंचने में फोर बज ही जाएंगे। दरअसल शीतल आंटी को शक है अनामिका की याददाश्त उसी आत्मा ने मिटाई है और शायद वो आत्मा अनामिका की जान लेना चाहता है, इसलिए वे किसी भी हाल में उस आत्मा को अनामिका की जिंदगी से भगाना चाहती हैं। पर उन्हें क्या पता रोमी अपना वजूद मिटा सकता है लेकिन अपनी रोज को नहीं छोड़ सकता। हॉस्पिटल के बाहर एक पेड़ के नीचे मौजूद बेंच पर इस वक्त ध्रुव गुमशुम सा बैठा हुआ था। आसपास से गुजरने वाले लोगों की निगाहें कुछ पल के लिए ध्रुव पर ठहर ही जाती, क्योंकि उदासी में भी ध्रुव के चार्मिंग चेहरे का चार्म जरा भी कम नहीं हुआ था। पर लोगों की निगाहों से बेखबर इस वक्त ध्रुव के जेहन में सिर्फ एक ही ख्याल था कि अगर उसकी मॉम की याददाश्त वापस ही नहीं आई तब वो क्या करेगा, कैसे जिएगा वो अपनी माँ के बिना। क्या अनामिका उसे अपनी जिंदगी से हमेशा के लिए निकाल देगी? क्या अब वो उसे गले भी नहीं लगाएगी? इन्हीं सब विचारों में खोए ध्रुव को ये पता ही नहीं चला कि कब उसके बगल में एक शख्स आकर बैठ गया है और उसे एकटक निगाहों से देखे जा रहा है। कुछ क्षणों बाद जब ध्रुव को फील हुआ कि उसके साइड में कोई बैठा है, तब उसने अपनी नजरें उठाकर उस शख्स का चेहरा देखा। वो मोहित था, यानी मोहित के शरीर में रोमी था। ध्रुव ने एक नजर मोहित को देखने के बाद फिर से अपनी नजरें सामने की ओर कर दिया, पर तभी उसे फील हुआ उसके हाथ की लिटिल फिंगर पर किसी ने अपनी लिटिल फिंगर फंसा दी है। जाहिर है ये रोमी ही है। ध्रुव ने झट से अपनी फिंगर मोहित से छुड़ा ली और दोबारा खामोशी से हॉस्पिटल बिल्डिंग की ओर देखने लगा, पर तभी मोहित रोमी ने दोबारा अपनी लिटिल फिंगर उसके लिटिल फिंगर में फंसा दिया। ध्रुव ने फिर से अपनी फिंगर उससे छुड़ा लिया। उसके बाद खामोशी से वहां से जाने लगा। अगर कोई और दिन होता तो वो मोहित को खरी खोटी सुना चुका होता, लेकिन इस वक्त उसका दिल दुख से भरा हुआ था और उसका मन चुपचाप कहीं अकेला बैठने का हो रहा था। रोमी खामोशी से ध्रुव को वहां से जाता हुआ देखता रहा और ध्रुव धीरे धीरे अपना कदम हॉस्पिटल बिल्डिंग की ओर बढ़ाने लगा, लेकिन तभी उसे कुछ रियलाइज हुआ और वो झट से पीछे पलटकर मोहित को देखने लगा। मोहित अभी भी बेंच के पास खड़ा था और मुस्कुराते हुए ध्रुव को देख रहा था। ध्रुव अब दौड़ते हुए जाकर मोहित से लिपट गया और तेज आवाज में चिल्लाया, दोस्त। मोहित उर्फ रोमी ने भी उसे गले लगा लिया और मुस्कुराते हुए बोला, आखिर तुमने मुझे पहचान ही लिया। अनामिका की जिद की वजह से डॉक्टर्स ने उसे जल्दी डिस्चार्ज कर दिया था। वैसे भी अब वो खतरे से बाहर है और पूरी तरह स्वस्थ हो चुकी है। अब विराट ध्रुव और अनामिका को लेकर अपने घर जाने वाला था। घर पर पूरा ओबरॉय खानदान अनामिका और ध्रुव के ग्रैंड वेलकम के लिए जोरों शोरों से तैयारी कर रही थी। विशाखा जी के पैर तो खुशी के मारे जमी पर टिंक ही नहीं रहे थे। उन्होंने तो आज ही पंडित जी को भी बुलवा लिया था ताकि अनामिका और विराट की शादी की मुहूर्त निकलवा सके। अब वे ज़्यादा देरी नहीं कर सकती थीं क्योंकि विराट और अनामिका ऑलरेडी माता पिता बन चुके हैं। लेकिन अनामिका विराट के साथ उसके घर जाना नहीं चाहती, बल्कि वो अपने घर कनकपुरा जाना चाहती है। विराट ने उसे बहुत समझाया, अभी ज्योति घर पर नहीं है, उसका जॉब लग गया है, इसलिए अब वो बाहर रहती है, पर कहाँ रहती है ये किसी को भी नहीं पता है। जब लाख मनाने के बाद भी अनामिका नहीं मानी तो विराट उसे जबरदस्ती अपनी कार की ओर ले जाने लगा। ध्रुव को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था विराट का ये बिहेवियर, लेकिन उसके पास इस वक्त कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि अनामिका याददाश्त खो चुकी थी, इसलिए वो पहले की तरह ध्रुव के साथ अपने घर में नहीं रहेगी। तभी अचानक जूही विराट के रास्ते में आ गई और विराट से रिस्पेक्टफुल लहजे में बोली, सर अगर आप बुरा ना मानो तो मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। विराट अब उसे सवालिया निगाहों से देखने लगा और जूही अपनी बात आगे जारी रखती हुई बोली, डॉक्टर्स ने कहा है अनु की ब्रेन में प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए वरना उसकी याददाश्त कभी वापस नहीं आ पाएगी। आप अगर अनु को उसकी मर्जी के बिना ओबरॉय मेंशन ले जाएंगे तो अनु। जूही की बात पूरी होने से पहले ही विराट ने कहा, मैं अनु को अकेला नहीं छोड़ सकता, कनकपुरा में तो बिल्कुल भी नहीं। जूही सर अगर आप चाहें तो अनु मेरे साथ मेरे अपार्टमेंट में रह सकती है, वैसे भी मैं वहां अकेली रहती हूँ, मुझे भी अनु की कंपनी मिल जाएगी और अनु को भी थोड़ा वक्त मिल जाएगा, क्या पता इसी दौरान उसकी याददाश्त भी वापस आ जाए। जूही की बात सुनकर विराट सोच में पड़ गया। जूही बिल्कुल सही कह रही थी, इस वक्त अनामिका को प्रेशराइज करना ठीक नहीं है, बल्कि उसे थोड़ा वक्त देना चाहिए उन्हें ताकि अनामिका की याददाश्त वापस आ सके। तभी अनामिका ने कहा, मैं आपके साथ आपके अपार्टमेंट में नहीं रहूंगी। जूही अब इमोशनल होकर बोली, मैं जानती हूँ तुम मुझे भूल चुकी हो अनु, लेकिन मैं तो नहीं भूली हूँ ना तुम्हें। मैंने जो खुशनुमा पल बिताए हैं तुम्हारे साथ वो कैसे भूल सकती हूँ, मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, पर जब तुमने मुझे अपनी बहन कहा था उस दिन से मुझे लगता था अब मैं अकेली नहीं हूँ, बल्कि मेरा भी परिवार है। इस दुनिया में मेरी भी एक बहन है जो मेरी परवाह करती है, पर अगर तुम मुझसे बहन का रिश्ता तोड़ना चाहती हो तो ठीक है, वैसे भी मैं पहले भी अकेली थी और आगे भी अकेली रह लूंगी। इतना कहकर जूही अपने आंसू पोंछने लगी और ध्रुव जूही का इतना लंबा इमोशनल ड्रामा सुनकर हैरान था। अभी फिफ्टीन दिन पहले ही तो जूही मासी की मॉम से वो मिला था, यहाँ तक कि जूही की बहुत बड़ी फैमिली है, फिर वो क्यों कह रही है कि उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं है। तभी उसे अपने करीब रोमी की आवाज सुनाई दी, जूही वही कह रही है जो मैंने उसे कहने को कहा है। इतना सुनते ही ध्रुव मन ही मन चिल्ला उठा, ओह माय गॉड मास्टर, आपको तो हिप्नोटाइज करना भी आता है।
दरअसल रोमी बिल्कुल नहीं चाहता कि उसकी रोज उस ओलिवर विराट के घर रहे, क्योंकि इससे विराट को अनामिका के करीब आने का मौका मिल जाएगा और रोमी इस बात ओलिवर को एक भी मौका नहीं देना चाहता था उसकी प्रेमिका के करीब आने का, इसलिए वो जूही का इस्तेमाल करके अनामिका को विराट से दूर रखना चाहता था। रोमी, तुम्हारी मॉम विराट के साथ नहीं जाना चाहती, क्या तुम चाहते हो तुम्हारी माँ की यादें वापस ही ना आए? ध्रुव घबराते हुए, नो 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 प्लीज मेरी मॉम की मेमोरी वापस लाओ दोस्त। रोमी, ये मेरे वश में नहीं है चैंप, इसका इलाज सिर्फ वक्त के पास है, इसलिए तुम्हारी माँ को कुछ वक्त लगेगा ठीक होने में। तभी अनामिका ने कहा, आप सैड मत हो प्लीज, मैं आपके साथ आपके अपार्टमेंट में रहने को तैयार हूँ, लेकिन सिर्फ कुछ दिनों के लिए, उसके बाद मैं कनकपुरा चली जाऊंगी। विराट, लेकिन अनु। ध्रुव, विराट अंकल प्लीज मम्मा को जूही मासी के साथ रहने दीजिए। विराट अपने बेटे की बात नहीं काट सका, इसलिए वो मान गया। लगभग आधे घंटे बाद विराट की कार एक बिल्डिंग के सामने रुकी। जूही का अपार्टमेंट यहीं था और अब अनामिका और जूही यहाँ साथ में रहने वाले थे। ध्रुव अपनी माँ से अलग होना नहीं चाहता था। जिंदगी में ये पहली बार था जब ध्रुव अपनी माँ के साथ नहीं रहने वाला था, इसलिए वो बहुत दुखी था। उसकी आंखों से बूंदें भी टपकने लगी थी, लेकिन आज उसकी माँ की उसकी आंखों में आंसू नजर ही नहीं आ रहा था। जूही और अनामिका के जाने के बाद विराट ने अपनी कार स्टार्ट कर दिया और अब वो अपने बेटे को पहली बार उसके घर लेकर जा रहा था। रोमी कुछ घंटे पहले ही मोहित के शरीर से बाहर निकल गया था, क्योंकि रोमी की एनर्जी लेवल कम हो जाने के कारण मोहित की सोल पावर उस पर हावी होने लगी थी, इसलिए रोमी इस वक्त अनामिका के घर पर मौजूद था और शायद कुछ दिन वो वहीं रहने वाला था जब तक कि वो अपनी शक्ति इंक्रीज ना कर ले। पर अब वह बिल्कुल निश्चिंत था, क्योंकि अब उसकी प्रेमिका की जान को कोई खतरा नहीं था। हालांकि वो अपनी कुछ मेमोरी खो चुकी है, लेकिन इससे रोमी को कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उसका और अनामिका का नाता तो सदियों पुराना था। एस्टरिस्क शाम 6:30 बजे शीतल जी बेंगलुरु से लगभग 140 किलोमीटर दूर एक छोटे से कस्बे में अपने बाबा दादा से मिलने आई थीं, जिनकी उम्र 110 साल से भी ज्यादा है, लेकिन फिर भी उनके बूढ़े शरीर में गजब की फुर्ती है और उनके चेहरे पर भी हरदम अलौकिक तेज विद्यमान रहता है। उन्हें सिद्ध पुरुष कहने में भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि इस युग में भी उनके पास दिव्य दृष्टि है। बाबा को पहले ही से ज्ञात था शीतल जी यहाँ आने वाली हैं और क्यों आने वाली हैं ये भी वे पहले से ही जानते थे, इसलिए जब शीतल जी ने उनके समक्ष बैठकर अपनी समस्या बताना शुरू किया तब वे उनकी बात सुनने से पहले ही बोल पड़े, रोमियो रॉबिन्सन नाम है उसका, वो कोई मामूली आत्मा नहीं है बल्कि बेहद ही शक्तिशाली है। आश्चर्य की बात यह है कि उस आत्मा की उम्र अभी 100 साल ही है, परंतु उसकी आत्मिक शक्तियों का मुकाबला पुराने से पुराना प्रेत भी नहीं कर सकता। बाबा जी की बात सुनकर शीतल जी बहुत ज्यादा घबरा गई। तभी बाबा ने शीतल जी को एक ऐसी बात बताई जिसे सुनकर उनके होश उड़ गए। दरअसल बाबा जी ने उन्हें ये बताया कि अभी अभी उस आत्मा ने अपने वजूद को भी खतरे में डालकर अनामिका की जिंदगी बचाई है। अगर वो ना होता तो अनामिका कुछ दिनों की ही मेहमान थी, क्योंकि उसका मस्तिष्क क्षतिग्रस्त होने के कारण धीरे धीरे उसका शरीर भी शिथिल होता जा रहा था। शीतल जी ने अपनी हैरानी भरी आवाज में बाबा से कहा, बाबा सालों पहले उसी आत्मा ने मेरी बहन की जिंदगी छीनी थी और ना जाने कितने ही औरतों का वो कातिल है और इतने लोगों को मारने वाला अच्छा कैसे हो सकता है। बाबा मुस्कुराते हुए, कभी कभी जो हम अपनी आंखों से देखते हैं उसके पीछे की सच्चाई कुछ और ही होती है। रोमियो औरतों को क्यों मारता था, इसके पीछे भी एक रहस्य है जिसे उजागर करेगी उसकी प्रेमिका। रात के इलेवन बज गए थे। जूही गहरी नींद में सोई थी, लेकिन अनामिका की आंखों में नींद नहीं थी। वो इस वक्त बालकनी में अकेली बैठी आसमान में टिमटिमाते तारों को निहार रही थी। इन तारों को देखकर उसे अपनी ज्योति दी की बहुत याद आ रही थी। बचपन में वे दोनों अक्सर घंटों तक आंगन में बिछी चारपाई पर लेटकर इन तारों को निहारा करते थे और आपस में बराबर बराबर बांटा करते थे। ज्योति, ये वाला तारा तुम्हारा और वो मेरा। अनामिका, ठीक है ज्योति, ये चार तुम रख लो, मैं पांच रखूंगी। अनामिका, आप पांच क्यों रखोगी, आप भी चार रखो, वरना मैं माँ को बता दूंगी। ज्योति, मैं तुमसे बड़ी हूँ इसलिए मैं ज्यादा रखूंगी। अनामिका, अच्छा ठीक है, आप पांच तारे चुनकर रख लीजिए, उसके बाद आसमान में जितने में भी तारे बचेंगे वे सारे मेरे हैं। ज्योति चिल्लाती हुई, माँ देखिए ना, ये छुटकी मुझसे बड़ी बनने की कोशिश कर रही है। अनामिका, आप मुझसे बड़ी कैसे हुई, हम दोनों की हाइट बराबर है। अगली बार जब मेरा हैप्पी बर्थडे आएगा ना, तब मैं आपसे भी बड़ी हो जाऊंगी। अपने बचपन के इन खुशनुमा लम्हों को याद करके अनामिका के होठों पर प्यारी सी मुस्कान खिल गई थी, लेकिन जल्द ही ये मुस्कान कहीं गायब हो गई, क्योंकि इस वक्त उसकी ज्योति दी उसके पास नहीं है और ना ही उससे कांटेक्ट हो पा रहा है। वो अब तक कई दफा ज्योति दी को कॉल कर चुकी है, लेकिन हर बार उसका फोन बंद आया है। आखिर उसने इतने लंबे वक्त तक फोन बंद क्यों रखा है, क्या वो किसी मुसीबत में तो नहीं? ये ख्याल आते ही अनामिका का दिल घबराहट से कांप उठा। अब उसने सामने टेबल पर रखे फोन को उठा लिया और फिर से ज्योति को कॉल मिला दिया, इस उम्मीद से कि ज्योति दी ने अपना फोन ऑन कर लिया होगा, लेकिन इस बार भी ज्योति का फोन बंद था। उसे तो किसी पड़ोसी का नंबर भी याद नहीं है और न ही किसी दोस्त का नंबर वो जानती थी। एक मिनट, एक दोस्त है जिसका नंबर उसे मुखाग्र याद है, अभय। हाँ, अभय का नंबर उसे याद है। अनामिका अब बिना देरी अभय का नंबर डायल करने लगी। हालांकि उसे अच्छा नहीं लग रहा था जूही के फोन से अभय को कॉल लगाना, लेकिन वो कर भी क्या सकती है, इस वक्त उसके पास उसका फोन नहीं है। कॉल बटन पर क्लिक करते ही ट्रिन ट्रिन की आवाज आने लगी। अब अनामिका बेसब्री से अभय के कॉल रिसीव करने का इंतजार करने लगी, पर उस बेचारी को ये याद ही नहीं है कि इस नंबर पर पूरे चार सालों बाद बज रिंग जा रही है, क्योंकि अभय ने फोर साल पहले ही अपना ये नंबर बंद कर दिया था। पर आज अचानक ये नंबर ऑन हो गई थी, क्योंकि अभय को उम्मीद थी अनामिका उसे जरूर कॉल करेगी और ये सच हुआ। अनामिका को आखिरकार अभय की याद आ ही गई। जल्द ही अभय ने कॉल रिसीव कर लिया और कॉल रिसीव होते ही अनामिका चहकती हुई बोली, हेलो अभय। अनामिका के मुंह फोर सालों बाद इस तरह से अपना नाम सुनकर अभय के धड़कने बढ़ गई थी, पर अनामिका बिल्कुल नॉर्मल थी। जब कुछ देर बाद भी अनामिका को अभय की कोई आवाज नहीं आई तो उसने हैरानी के साथ कहा, तुमने मेरी आवाज नहीं पहचानी क्या? अरे ये मैं हूँ अनामिका, वो एक्चुअली मेरा फोन अभी नहीं है मेरे पास, इसलिए मैंने तुम्हें किसी और के फोन से कॉल किया है। अनामिका का एक्सप्लेनेशन सुनकर भी अभय खामोश रहा। अब अनामिका से रहा नहीं गया, उसने अब थोड़ा इमोशनल ट्यून में कहा, शायद तुम मुझे भूल गए हो। अनामिका के इतना कहते ही कॉल के दूसरी ओर से अभय की आवाज आई, नहीं अनु, मैं तुम्हें भूला नहीं हूँ और कभी भूल भी नहीं सकता तुम्हें। इतना कहने के बाद अभय के माथे पर पसीने की बूंदें उभरने लगी, क्योंकि उसे डर लग रहा था कि कहीं अनामिका उसे पहचान न ले। दरअसल कॉल की दूसरी ओर जो शख्स था वो विराट था और विराट ही असली अभय है जिससे अनामिका को प्यार हुआ था। पर फिलहाल तो अनामिका को ये भी याद नहीं है कि वो पिछले फोर सालों से तड़प रही थी। इस आवाज को सुनने के लिए अनामिका खुश होती हुई, शुक्र है तुमने कुछ बोला तो सही, वरना मुझे लगा तुम मुझे भूल गए हो। अंदर अभय की डरी सहमी सी आवाज आई, का कैसी हो अनु? अनामिका उदासी से, मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ यार, तुम बताओ तुम कैसे हो? अभय मामा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अनामिका मुझे नहीं लगता तुम ठीक हो क्योंकि आज तुम लो साउंड कर रहे हो। अभय तुम्हारी आवाज सुनने के बाद अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, पर तुम्हें क्या हुआ है? कहीं तुम्हारे सिर में दर्द तो नहीं, तुम्हें चक्कर तो नहीं आ रहे हैं ना? अनामिका तुम्हारी आवाज सुनने के बाद मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे सुनसान सी दुनिया में मुझे कोई शांति मिल गया है, वरना पिछले कई घंटों से मैं सबके होते हुए भी अकेला फील कर रही थी। अभय जब भी तुम अकेला फील करो मुझे कॉल कर देगा, मैं तुम्हारे लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। अनामिका अभय तुम्हें कुछ बताना है। अभय बोलो ना। अनामिका मैं बेंगलुरु में हूँ। अभय पर मुझे ये याद ही नहीं है मैं कब यहाँ आई हूँ। एक्चुअली जब मेरी आंखें खुली तो मैंने खुद को हॉस्पिटल के बेड पर पाया और कुछ ही देर में मुझे ये पता चला कि मैंने अपनी याददाश्त खो दी है। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है क्या करूं, ज्योति दी से भी कॉल कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। अभय रिलैक्स अनु रिलैक्स, तुम्हारे लिए इतना स्ट्रेस लेना सही नहीं है और तुम इतना परेशान क्यों होती हो? मैं हूं ना, मैं बेंगलुरु में ही हूं और मेरे होते हुए तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अनामिका इमोशनल होकर thank you Abhay, I pray that भगवान तुम्हारे जैसा दोस्त सबको दे। अभय अनु एक बात बताओ ना। अनामिका हाँ पूछो। अभय तुम मुझसे नाराज नहीं हो ना? अनामिका मैं भला क्यों नाराज होंगी तुमसे। अभय अनु मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है मैंने हर पल तुम्हें मिस किया। अनामिका मुस्कुराती हुई, ओह थैंक यू यार। अभय सॉरी अनु, मैंने तुम्हें इतना लंबा इंतजार करवाया, सच कहूँ तो मुझ में हिम्मत ही नहीं थी तुमसे फेस करने की क्योंकि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था। अनामिका कंफ्यूज होकर I don't understand what you are saying मैंने कब इंतजार किया तुम्हारा और तुम कब मुझे खोना नहीं चाहते थे। अभय एक बात कहना है तुमसे जो मैं तुमसे कभी कह ना सका। अनामिका बोलो अभय वो actually I am not the person you think I am Anamika confuse होकर what do mean अभय घबराते हुए मैं मेरा मेरा रियल नाम अभय नहीं विराट है। मैं विराट ओबरॉय हूँ। इतना सुनते ही अनामिका चिल्ला पड़ी वॉट अभय घबराते हुए हाँ अनु मैं अभय नहीं हूँ। विराट हूँ अनामिका इमोशनल आवाज में इसका मतलब तुम मेरे इमोशंस के साथ खेल रहे थे इतने दिनों तक अभय। परेशान होकर नहीं अनु ऐसा कुछ नहीं है मैं तुम्हें बताता हूँ एग्जैक्टली क्या हुआ था अनामिका इमोशनल होकर। नो मुझे अब तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी तुम झूठे हो तुमने इतने दिन मुझे धोखे में रखकर मेरे जज्बातों का मजाक बनाया है विराट परेशान होकर हुए please listen to me give me a chance to explain myself. Anamika गुस्से से नो नो इनफ अब मुझे तुमसे कोई वास्ता नहीं रखना है गुड बाय इतना कहकर अनामिका ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया और विराट उसे आवाजें लगाता रह गया। तभी अचानक अनामिका की काफी तेज आवाज आई, तुम सो गए क्या Abhay? Hello hello Abhay I think तुम सो गए। अनामिका की ये बातें सुनते ही अभय को जैसे होश आया और वो खुद से ही सवाल करते हुए बोला तो क्या ये मेरा वहम था? अनु मुझे छोड़कर नहीं गई। अनामिका ओके तुम सोते रहो, good night cute panda. Anamika call cut करने ही वाली थी कि अभय ने हड़बड़ाते हुए कहा मैं मैं सोया नहीं हूँ। अनामिका हैरानी से तो तुम खामोश क्यों थे? अभय वो एक्चुअली मैं कुछ सोच रहा था। अनामिका तुम मुझे कुछ कहने वाले थे ना? अभय वो वो माँ मैं वही तो सोच रहा था। अनामिका तुम भुलक्कड़ कब से हो गए? अभय अनु अब तुम मुझसे रोज बात करोगी ना? अनामिका हमारी बात तो रोज ही होती है ना? अभय मुस्कुराते हुए अब फिर से मैं तुमसे रोज बातें करना चाहता हूँ, फिर से उन हसीन लम्हों को जीना चाहता हूँ जो मैंने सालों पहले जिया था। अनामिका कंफ्यूज होकर क्या अभय मैं कह रहा था तुम अब सो जाओ। अनामिका तुम भी सो जाओ एंड हाँ इस नंबर पर तुम कॉल मत करना, ये मेरा फोन नहीं है, मैं तुम्हें कल फिर से कॉल करूंगी इस टाइम पर। अभय इतना लंबा इंतजार मुझसे नहीं होगा, मैं तुम्हें सुबह कॉल करूंगा। अनामिका अभय नो प्लीज ये मेरा फोन नहीं है यार, तुम्हें इंतजार करना ही पड़ेगा। विराट मुझ में इतना सब्र नहीं है, मैं इंतजार नहीं कर सकता। अनामिका मुस्कुराते हुए इंतजार के लिए सब्र की जरूरत नहीं है बल्कि दिल की गहराई में बसे सच्चे जज्बात की जरूरत होती है। इतना कहकर अनामिका ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया और अभय उर्फ विराट अनामिका की बातों का मतलब सोचता ही रह गया। आज से पहले अनामिका ने कभी इतनी गहरी बात नहीं कही थी, आज पता नहीं उसे क्या हो गया था। अनामिका भी यही सोचे जा रही थी कि उसे अचानक क्या हो गया था जो वो ऐसी बात कह गई। इनकी शेरों शायरी से उसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। आज एक सदी बाद मैं आपसे फिर सवाल करना चाहता हूँ, क्या आप जवाब देंगे? आपने प्रेम को सबसे ऊंचा और सबसे महान कहा है, तो फिर आपने हम दोनों को एक होने क्यों नहीं दिया? क्या खता थी हमारी? क्या हमारा प्यार सच्चा नहीं था? जवाब दीजिए गॉड, अपने क्यों हमें सदियों तक तड़पने के लिए छोड़ दिया? क्यों हम मिलकर भी ना मिल सके? रोमी पिछले आधे घंटे से चर्च के सामने खड़ा था और भगवान से सवालात कर रहा था, लेकिन आज भी उन्होंने रोमी को कोई जवाब नहीं दिया। रोमी कुछ देर खामोशी से चर्च को देखता रहा, उसके बाद गहरी आवाज में बोला, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता मेरी प्रेमिका को पाने से। आप भी नहीं गॉड, आप भी नहीं, मैं आपको साबित करके दिखाऊंगा प्यार सचमुच महान होता है। इतना कहकर रोमी वहां से गायब हो गया। शाम फोर बजे का वक्त था और इस वक्त एक घने जंगल में एक मर्दाना आवाज बार बार वातावरण में गूंज रहा था। रुको, मैंने कहा रुक जाओ। तभी वहां एक मीठी सी आवाज गूंजी, नहीं मैं नहीं रुकूंगी। अब दोबारा वहां वही मर्दाना आवाज गूंज उठा, अच्छा बाबा मैं नहीं आऊंगा तुम्हारे समीप, अब रुक जाओ मेरी जान, आगे घनघोर जंगल है। तभी फिर से वही मीठी आवाज गूंजी, जी नहीं रोमी जी, तुम अपनी बातों पर कायम नहीं रहते हो, मुझे भय लगता है तुमसे। इतना सुनते ही रोमी अचानक रुक गया, जो काफी देर से उस लड़की को रोकने की कोशिश कर रहा था जो घने जंगल की ओर भागे जा रही थी। अब रोमी ने इमोशनल आवाज में कहा, मैं वादा करता हूँ रोज अब से तुम्हारी मर्जी के बिना तुम्हें कभी हौंत भी नहीं लगाऊंगा, कृपया वापस आ जाओ, जंगल के भीतर मत जाओ, वहाँ आदमखोर शेर है। रोमी की बात सुनकर रोज के कदम जहाँ के तहां ठहर गए। अब वो पीछे पलटकर रोमी को देखने लगी जो उससे कुछ दूर एक वृक्ष के पास खड़ा था। उसकी आंखों में इस वक्त एक अजीब सा खालीपन नजर आ रहा था और उसके चेहरे पर उदासी की लकीरें दिख रही थी। अपने प्रेमी को उदास देखकर रोज परेशान सी हो उठी और तत्काल उसकी तरफ बढ़ गई। जब रोमी ने देखा उसकी रोज जंगल की ओर से वापस आ रही है तो उसने राहत की सांस ली और वो भी वहां से जाने के लिए पीछे पलट गया। तभी रोज ने उसे रोकते हुए कहा, रोमी मुझे माफ कर दो। रोमी वहां से आगे बढ़ता हुआ बोला, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है। रोज रोज उसकी ओर तेज तेज कदमों से आती हुई बोली, रुको मेरे लिए रुको रोमी, नहीं तुम दूर ही रहो वरना मैं फिर से तुम्हें अपनी बाहों में भर लूंगा। रोज मुस्कुराते हुए, तो भर लो ना मुझे अपनी बाहों में, किसने रोका है रोमी, तुम्हें मुझसे भय लगता है इसलिए मैं तुमसे दूर ही रहूंगा। अब रोज तड़पती हुई, ऐसा ना कहो, मैं तुम्हारे बिना सांसें भी नहीं सकती हूँ। रोमी ने उसे कोई जवाब नहीं दिया, बस चुपचाप चलता रहा। लेकिन तभी रोज दौड़ती हुई उसके सामने आ गई और अपनी बाहें उसके चारों ओर लपेट ली। रोमी ने फौरन उसे खुद से दूर कर दिया और फिर से आगे बढ़ने लगा। वे दोनों जंगल के काफी अंदर आ चुके थे, इसलिए शाम होने से पहले उन्हें इस जंगल से बाहर निकलना ही होगा। रोमी के इस बर्ताव से रोज की आंखों में आंसू आ गए। अब वो रोती हुई बोली, मुझे माफ कर दो मेरे प्यारे रोमी, मैं तुम्हें दुखी करना नहीं चाहती थी, मैं तो केवल तुम्हारे साथ शरारत कर रही थी रोमी, किंतु मजाक ही मजाक में तुमने मुझसे अपने दिल की बातें बयां कर दी। वो बातें जो शायद तुम मुझसे कभी नहीं कहती, पर मजाक मजाक में कह गई। रोज नहीं, ये सच नहीं है रोमी, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है रोज, तुम एक औरत हो और मैं मानता हूँ औरतों को मर्दों से दूर ही रहना चाहिए। रोज भावुक होकर, तुम उन नीच और दुष्ट मर्दों में से नहीं हो रोमी, तुम सबसे अलग हो, तुम हमेशा औरतों का सम्मान करते हो। रोमी भावुक होकर, सच तो ये है कि मैं भी एक मर्द हूँ, मैं चाहे गैर औरतों की कितनी भी इज्जत करूँ, किंतु तुम्हारे समक्ष मेरी अच्छाई खत्म हो जाती है। मैं तुम्हें देखकर खुद पर नियंत्रण नहीं रख पाता हूँ, इसलिए तुम्हें अपनी बाहों में भर लेता हूँ, तुम्हारा चुंबन कर लेता हूँ। रोमी की बात पूरी होते ही रोज फिर से रोमी से लिपट गई और भावुक होकर बोली, मुझे तुम्हारा गले लगाना अच्छा लगता है, मुझे तुम्हारा चुंबन बहुत मीठा लगता है, क्योंकि ये तुम्हारी तृष्णा नहीं है बल्कि तुम्हारा प्यार है और मैं तुम्हारे प्यार की भूखी हूँ। रोमी ने फिर से रोज को खुद से दूर कर दिया और खामोशी से आगे बढ़ने लगा। अब वे दोनों सड़क के काफी नजदीक पहुंच चुके थे, इतना नजदीक कि उन्हें सड़क के किनारे खड़े अपनी मोटर कार भी नजर आने लगी थी। रोमी ने अब अपने कदम और भी तेज कर दिया, लेकिन कुछ क्षणों बाद उसे आभास हुआ उसके पीछे कोई हलचल नहीं हो रही है। अब वो घबराते हुए पीछे पलटा तो देखा रोज उसके पीछे नहीं है। वो समझ गया उसकी रोज उससे रूठ कर जंगल में कहीं चली गई है। अब वो आवाजें लगाता हुआ जंगल में उसे ढूंढने लगा। रोमी, रोज बच्चों जैसी हरकतें ना करो, अब संध्या हो गई है, हमारा जंगल में ठहरना ठीक नहीं है, शीघ्र सामने आओ। लेकिन रोज ने उसे कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। अब रोमी को घबराहट होने लगी और वो उसे ढूंढते हुए फिर से जंगल के अंदर जाने लगा। रोमी, रोज मुझे माफ करो, मैं तुम पर नाराज हो गया था, कृपा करके मेरे पास आओ रोज। लेकिन रोज ने फिर भी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। रोमी समझ गया उसकी रोज आसपास नहीं है, वरना अब तक वो उसके सामने आ जाती। अब रोमी की दिल की धड़कनें घबराहट के मारे कांप रही थी। उसे खुद पर गुस्सा भी आ रहा था क्योंकि उसने नाराजगी के कारण ना जाने क्या क्या कह दिया था अपनी मासूम सी रोज को, जबकि उसने तो उसे स्पष्ट शब्दों में बताया था कि वो सिर्फ शरारत कर रही थी उसके साथ। क्या एक प्रेमिका अपने प्रेमी के साथ शरारत भी नहीं कर सकती? रोमी अब खुद को कोसते हुए घने जंगल में रोजमेरी को यहाँ वहाँ ढूंढने लगा, उसे आवाजें लगाता रहा, उससे प्यार भरी बातें करता रहा, लेकिन काफी देर तक ढूंढने के बाद भी उसे उसकी रोज कहीं नहीं मिली। अब तो सूरज भी डूबने वाली है और जंगल घना होने के कारण यहाँ पहले से ही अंधेरा हो चुका है। जंगली जानवरों की आवाजें भी अब चारों ओर गूंजने लगी है, जिससे रोमी की घबराहट अब पहले से भी ज्यादा बढ़ गई है, ये सोचकर कि कहीं ये जंगली जानवर उसकी रोज को अपना शिकार ना बना ले। रोमी की आंखें अब लाल हो गई थी, ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी रो ही देगा। वो पागल सा होने लगा था और खुद को ही सजा देना चाहता था। तभी उसे एक ओर से जानी पहचानी सी आवाज आई। अब वो डरते हुए उस भागने लगा जहां से अभी अभी आवाज आई थी, क्योंकि ये उसकी रोज के चीखने की आवाज थी। रोमी, रोज डरो मत मेरी जान, मैं आ रहा हूँ। कुछ ही क्षणों में रोमी उस स्थान पर पहुंच गया जहां उसकी रोज मौजूद थी। उसने देखा रोज एक मोटे तने वाले पेड़ से टेंट लगाए खड़ी है और डर के मारे रोए जा रही है, क्योंकि उसके ठीक सामने ही एक खूंखार भेड़िया अपनी नुकीले दांत चमकाते हुए खड़ा है। अब उस भेड़िए ने रोजमेरी के ऊपर छलांग लगा दिया, लेकिन इससे पहले कि वो उसे चोट पहुंचा पाता, रोमी उस पर झपट पड़ा और अपनी पूरी ताकत लगाकर उसे वहां से दूर फेंक दिया। जमीन में गिरते ही वो भेड़िया दर्द से कलबला उठा, क्योंकि वो चोटिल हो गया था, लेकिन फिर भी वो डरकर वहां से नहीं भागा, बल्कि इस बार वो रोमी के ऊपर झपट पड़ा। रोमी पहले से ही मुकाबले के लिए तैयार था। उसने पहले ही अपना हथियार छुरा बाहर निकाल लिया था और उस भेड़िए के झपटते ही उसने छुरा सीधे उसके सिर में घुसा दिया। इसी के साथ वहां उस भेड़िए का दर्दनाक रुदन गूंज उठा। रोज अब दौड़ती हुई रोमी के पास आ गई और घबराती हुई उसे छू छू कर देखने लगी कि कहीं उसे चोट तो नहीं आई है, पर रोमी बिल्कुल सही सलामत था। उसके लिए ऐसे जानवरों से भिड़ना कोई बड़ी बात नहीं थी। तभी रोमी ने उसे कसकर अपनी बाहों में जकड़ लिया और उसके बालों में अपना चेहरा घुसाते हुए बोला, मैं डर गया था तुम्हें खोने के ख्याल से ही मैं बहुत डर गया था। तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई थी? रोज रोती हुई, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें फिर से दुख पहुंचाया। रोमी, तुम मेरी जिंदगी हो, मेरी रूह की सुकून हो, आइंदा मुझे सजा देने का कोई और तरीका निकालना, लेकिन खुद को यूं खतरे में मत डालना मेरी जान। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाऊंगा। रोज रोती हुई, मैं तुम्हें सजा नहीं दे रही थी, मैं तुम्हें मनाने के लिए ये फूल लेने गई थी, क्योंकि मुझसे तुम्हारी नाराजगी नहीं सही जाती। मुझे तुम्हारे प्यार की तलब है रोमी, कृपया कभी मुझसे नाराज होकर मुझे खुद से दूर मत करना। चाहो तो मुझसे खूब लड़ाई करना, परंतु मुझे अपने करीब ही रहने देना। इतना कहकर रोजमेरी ने अपने फ्रॉक के कमरबंद डिजाइन में खुची गुलाबी रंग के एक फूल को निकाला और उसे रोमी को देती हुई बोली, मैं अब से तुम्हारी हर बात मानूंगी, मैं तुम्हें कभी परेशान नहीं करूंगी, कृपा करके मुझे माफ कर दो। रोमी रोमी कुछ पलों तक अपलक उस लड़की को देखता रहा जिससे वो बेइंतहा प्यार करता है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी प्यारी सी मासूम प्रेमिका से क्या कहे, उसे इस बेवकूफ़ी के डांटे या फिर प्यार से उसके माथे को चूम ले। रोज मासूमियत से, तुम अब भी नहीं मानोगे क्या? तुम्हें और फूल चाहिए? रोमी ने अब प्यार से उसके माथे को चूम लिया। उसके बाद मुस्कुराते हुए उससे फूल ले लिया। ये फूल दिखने में बेहद खूबसूरत था और उसकी खुशबू इतनी मनमोहक थी कि कोई भी मदहोश हो जाए। दरअसल रोज और रोमी को नेचर से कुछ ज्यादा ही प्यार था, इसलिए वे जब भी मुलाकात करते थे इस जंगल में सुकून पाने के लिए आ जाते थे। ऐसे ही एक बार इस जंगल को एक्सप्लोर करते हुए उन्हें जंगल के बीचों बीच इस गुलाबी फूल का पेड़ मिला था। ना जाने ये कौन सा फूल था। ऐसा लगता था जैसे ये इस जमीन का है ही नहीं। उन्होंने जिंदगी में पहली बार ऐसा फूल देखा था और उसके बाद से ये उनका पसंदीदा फूल बन गया था। रोमी इस फूल की खुशबू को अपनी सांसों में भरता हुआ बोला, क्या तुम जानती हो जितनी मनमोहक ये फूल है उतनी ही हंसी तुम भी हो। इतना कहकर रोमी उस फूल को रोज के बालों में लगाने लगा और रोज बेहद प्यार से रोमी की आंखों को देखने लगी। अब यहाँ अंधेरा हो जाने के कारण रोज को अच्छे से रोमी का चेहरा नजर नहीं आ रहा था, लेकिन रोमी की हरी आंखें इस अंधेरे में भी साइन कर रही थी। और कमाल की बात तो ये है कि रोमी को अंधेरे में भी काफी क्लियरली दिखाई देता है। रोज के बालों में फूल लगाने के बाद रोमी ने उसे प्यार से कहा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। रोज उसके बालों में होंठ फेरती हुई बोली, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। रोमी अब अपने होंठ रोज के होठों के करीब ले जाता हुआ बोला, क्या मुझे इजाजत है? रोज हैरानी से, क्या सचमुच अब तुम मुझसे इजाजत लोगे? रोमी मुस्कुराता हुआ, बिल्कुल रोज मुंह बनाकर तुम्हें इजाजत नहीं है। इतना कहकर रोज वहां से जाने लिए मुड़ी, पर तभी रोमी ने उसकी कलाई पकड़ ली और उसे अपने करीब खींचता हुआ बोला, अगर तुम शरारत कर सकती हो तो मैं भी मजाक कर सकता हूँ मेरी जान। क्या तुम भूल गई तुम पर तुमसे भी ज्यादा मेरा हक है। इतना कहकर रोमी ने उसके होठों को अपने होठों में भर लिया और धीरे धीरे चूमने लगा। रोज ने भी अब अपनी बाहें उसके गले में डाल दिया और खोने लगी प्यार के एहसास में। बेबी डॉल, तुम्हें इतनी गहरी नींद में मुस्कुराते देखकर मेरा दिल तो नहीं कर रहा है तुम्हें तुम्हारे सैया जी से अलग करने का, लेकिन इस वक्त अगर तुम नहीं उठी तो मेरी नौकरी जा सकती है। इतना कहकर जूही ने अनामिका के चेहरे पर ठंडा पानी छिड़का, जिससे अनामिका हिचकिचाकर उठ गई और उठते ही अपनी आंखें बड़ी करके अपने चारों ओर देखने लगी। दरअसल उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो यहाँ फ्लैट में कैसे पहुंच गई। अभी अभी तो वो घने जंगल के बीच में अपने प्रेमी के साथ थी। क्या ये एक सपना था? ओह यार, कितना खूबसूरत सपना था। तभी जूही ने उससे माफी मांगने वाले अंदाज में कहा, I am sorry dear, मुझे तुम्हारी नींद खराब करनी पड़ी, पर मैं क्या करती, मुझे धमकी दिया जा रहा था तुम्हें उठाने के लिए। जूही की बात सुनकर अनामिका कंफ्यूज निगाहों से जूही की ओर देखने लगी। जूही ने अब अपना फोन अनामिका को देते हुए कहा, तुम्हारे लिए किसी स्पेशल का कॉल है। ये सुनते ही अनामिका के होश फाख्ता हो गए, क्योंकि उसे पता था ये अभय ही है। अब उसने जूही से उसका फोन ले लिया और एम्बेरेस्ड होती हुई बोली, I am sorry जूही, आपको मेरी वजह से प्रॉब्लम हुई। जूही मुस्कुराते हुए, इसमें सॉरी की क्या बात पागल, अच्छा तुम बात करो, मैं किचन में जा रही हूँ ब्रेकफास्ट रेडी करने। जूही के जाते ही अनामिका ने फोन अपने कान पर लगा लिया और अभय को डांटती हुई बोली, मैंने तुम्हें मना किया था ना कॉल करने को, फिर क्यों किया पता नहीं। जूही क्या सोच रही होगी हमारे बारे में।
कॉल की दूसरी ओर से आवाज़ आई, आपने मुझे मना कब किया था? अनु मुझे क्यों याद नहीं है? अनामिका हैरानी से कहा। कौन और तुम मेरा नाम कैसे जानते हो? ध्रुव मुंह बनाकर, मैं एक हैकर हूँ और मैंने आपके बारे में सब कुछ पता लगा लिया है। आप एक बुद्धू सी लड़की हो और आपके पास एक हैंडसम सा बेटा भी है। अनामिका हैरानी से ध्रुव, तुम ध्रुव शाबाश अनु, आपका दिमाग काफी शार्प है। मैं तो बस चेक कर रहा था कि आपकी कल की मेमोरी सही सलामत है या आप फिर से मुझे भूल गए। अनामिका मुंह बनाकर, मेरा दिमाग बचपन से शार्प है समझे छोटे चूहे। ध्रुव मुंह बनाकर, मम्मा यार मैं किस एंगल से आपको चूहा लगता हूँ? अनामिका मुंह बनाकर, और मैं किस एंगल से तुम्हें मम्मा लगती हूँ? ध्रुव बेफिक्री से, मेरे पास बहुत सारे प्रूफ हैं मॉम, आप बेफिक्र रहिए, आपका बेटा कुछ ही देर में पहुंचने वाला है आपके पास। I love you mom. इतना कहकर ध्रुव ने कॉल कट कर दिया और अनामिका हैरानी से फोन को घूरती रही। कहते हैं बाजार में सब कुछ मिल जाता है लेकिन माँ जैसी जन्नत और पिता जैसा साया कभी नहीं मिलता, और ध्रुव के लिए तो जन्नत भी उसकी माँ है और साया भी उसकी माँ है, इसलिए वो एक पल भी अपनी माँ के बिना नहीं रह सकता है। अब एक हफ्ता हो चुका है ध्रुव को ओबरॉय मेंशन में रहते हुए और ये एक हफ्ता उसने अपनी माँ के बिना कैसे गुजारी ये सिर्फ वही जानता है। हालांकि ध्रुव को ओबरॉय मेंशन में किसी चीज की कोई कमी नहीं है, यहाँ उसकी हर जरूरत और हर शौक की चीजें मौजूद हैं। नौकर चाकर उसके आगे पीछे घूमते हैं और घर वाले भी उसका जरूरत से ज्यादा ख्याल रखते हैं, लेकिन फिर भी ध्रुव के लिए ये ऐशो आराम और आलीशान घर उसकी माँ के सामने बिल्कुल फीका है। ऐसा भी नहीं है कि ध्रुव अपनी माँ से बिल्कुल नहीं मिल पाता, वो तो हर रोज अपनी माँ से मिलने जाता है, लेकिन सिर्फ कुछ समय के लिए ही, और ध्रुव के लिए ये काफी नहीं है क्योंकि वो पूरा समय अपनी माँ के साथ रहना चाहता है। आज भी जब वो स्कूल से घर आया तो सब उसके इंतजार में बैठे हुए थे और उसके आते ही सबने उस पर प्यार बरसना शुरू कर दिया, लेकिन ध्रुव की नज़र तो अनामिका को तलाश रही थी, क्योंकि विराट ने उससे वादा किया था कि आज वो उसकी मॉम को यहाँ लेकर आएगा, पर अफसोस विराट अनामिका को यहाँ आने के लिए राजी नहीं कर पाया था। अपनी माँ को ना पाकर ध्रुव उदास हो गया था और किसी से बात किए बिना ही वो दौड़ते हुए अपने कमरे में चला गया था। उसका ये कमरा कोई आम कमरा नहीं था बल्कि बहुत ही शानदार और लग्जूरियस था, पर ध्रुव को तो बचपन से अपनी माँ के लिपट कर सोने की आदत थी, इसलिए इस कमरे में अनामिका के बिना उसका दम घुंटता था और इस पूरे हफ्ते ना जाने रोमी भी कहाँ गायब था। ध्रुव आखिरी बार उससे हॉस्पिटल में ही मिला था और उसके बाद से आज तक वो उसका इंतजार ही कर रहा था, पर अनामिका की तरह रोमी ने भी उसे अकेला छोड़ दिया था। कमरे में आते ही ध्रुव जल्दी जल्दी अपने कपड़े एक बैग में डालने लगा, क्योंकि अब वो यहाँ एक पल भी नहीं रहना चाहता था। वो अब जूही के अपार्टमेंट में जाना चाहता था ताकि अनामिका के साथ रह सके। कुछ देर बाद जब वो अपने बैग के साथ नीचे आया तो सब उसे देखकर हैरान हो उठे। विशाखा जी हैरानी से, ध्रुव बेटा तुम अपना सामान लेकर कहाँ जा रहे हो? ध्रुव, दादी मॉम मुझे अपनी मॉम के पास जाना है, अब मैं यहाँ नहीं रहना चाहता। विराट अभी अभी ही ऑफिस से घर आया था, अब उसका पैर रिकवर हो चुका था और वो पहले की तरह ही अपना सब काम कर सकता था। विराट बेटा, मैंने तुम्हें समझाया था ना, जब तक अनु की यादें वापस नहीं आ जाती तब तक तुम यहाँ हमारे साथ रहोगे। ध्रुव कैसे वापस आएगी मॉम की यादें? आप में से कोई भी ट्राई नहीं कर रहा है उनकी याददाश्त वापस लाने की, और तो और मुझे भी मना कर रखा है उन्हें हमारी पुरानी चीजें फोटोज एंड डॉक्यूमेंट दिखाने से। दरअसल विराट नहीं चाहता था कि अनामिका की याददाश्त जल्दी वापस आ जाए, क्योंकि वो इन दिनों अभय बनकर अनामिका से बातें करता है और इस बार वो अनामिका को पूरी तरह पाना चाहता है, चाहे इसके लिए उसे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। लेकिन अगर अनामिका को सब कुछ याद आ गया तो वो विराट से बातें करना बंद कर देगी और ये विराट बर्दाश्त नहीं कर सकता है। वो अपनी अनु को खुद से दूर कभी जाने नहीं दे सकता। उसने आज तक अनामिका को पाने के लिए ना जाने क्या क्या किया था और आगे भी वो उसके लिए कुछ भी करेगा। ध्रुव अब विराट के पास आते हुए बोला, अंकल मुझे जूही मासी के अपार्टमेंट ड्रॉप कर दीजिए। विराट नहीं, तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकते। ध्रुव प्लीज मुझे मॉम के पास जाना है। विराट वो अब तुम्हें अपना बेटा नहीं मानती ध्रुव, इसलिए अब तुम यहीं रहोगे हमेशा के लिए हमारे साथ। विशाखा जी प्यार से हम तुम्हारी मॉम को भी यहाँ ले आएंगे बेटा। ध्रुव दुखी होकर कब लाओगे आप मेरी मॉम को यहाँ? एक हफ्ते से मुझे यही कह रहे हो आप सब, लेकिन अब तक भी मेरी मॉम को यहाँ लेकर क्यों नहीं आए? प्रखर जी विराट तुम्हें ये बात समझ क्यों नहीं आती? एक बच्चा अपनी माँ के बिना नहीं रह सकता है, ध्रुव भी अपनी माँ के बिना नहीं रह सकता। उसे अनामिका की जरूरत है और हमें भी अनामिका के यहाँ रहने से कोई परेशानी नहीं है। आखिर उसने हमारे खानदान को अंश को जन्म दिया है, होने वाली बहू है वो हमारी, तो फिर तुम उसे यहाँ लेकर क्यों नहीं आते? अविनाश जी विराट के चाचा, मैंने भी तुम्हें कितनी बार समझाया है अनामिका को यहाँ लाने के लिए, लेकिन तुम सुनते क्यों नहीं? आखिर तुम्हारा इरादा क्या है? विराट गुस्से से, और मैं कितनी बार कहूँ मैं अनु को यहाँ लेकर नहीं आ सकता। विशाखा जी गुस्से से, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है विराट? तुम उसे अकेला कैसे छोड़ सकते हो? वो तुम्हारे बच्चे की माँ है, तो क्या हुआ अगर उसकी याददाश्त चली गई है, वो फिर भी ध्रुव की माँ है और इस घर की होने वाली बहू। विराट मॉम प्लीज आप समझने की कोशिश कीजिए, अनु यहाँ नहीं आ सकती। ध्रुव वेल मॉम यहाँ नहीं आ सकती, पर मैं तो मॉम के पास जा सकता हूँ ना। विराट सख्त आवाज में, तुम्हें एक बार में समझ नहीं आती मेरी बात, कहा ना तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकते। विराट का ये रवैया किसी को भी पसंद नहीं आ रहा था। वो इस मासूम से बच्चे के साथ गलत कर रहा था, उसे उसकी माँ से दूर कर रहा था और कहीं ना कहीं वो अनामिका के साथ भी गलत कर रहा था। अविनाश जी कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम अनामिका को छोड़ने के फिराक में हो? विराट उन्हें कुछ कहने ही वाला था कि ध्रुव ने अपना बैग उठाते हुए कहा, तो आप मुझे मेरी मॉम के पास लेकर नहीं जाएंगे। दैट्स ऑल राइट, मैं खुद चला जाऊंगा। इतना कहकर ध्रुव दरवाजे की ओर बढ़ने लगा, लेकिन तभी विराट ने ध्रुव को इतना कसकर खींचा कि वो डिसबैलेंस होकर फर्श पर गिर पड़ा। ये देखकर विशाखा जी और बाकी सब घबराते हुए उसकी ओर बढ़ने लगे, लेकिन उन सबसे पहले ही कोई और ध्रुव के करीब पहुंच गया था और उसे अपने सीने से लगा लिया था। ये कोई और नहीं बल्कि मोहित उर्फ रोमी था, जो पूरे एक हफ्ते बाद ध्रुव से मिलने के लिए आया था। लेकिन जैसे ही वो मेंशन के एंट्रेंस के पास पहुंचा, उसने देखा विराट ने ध्रुव को खींचकर फर्श में गिरा दिया है। हालांकि विराट ने ये जानबूझकर नहीं किया था, लेकिन उसकी इस हरकत से रोमी का खून खौल उठा था। ध्रुव ने जब देखा उसे अपने सीने से लगाने वाला शख्स उसका दोस्त है, तो वो भी मोहित रोमी के गले लग गया। उसकी आंखों से आंसू निकल गए थे, इसलिए नहीं कि विराट ने उसे गिराया था, बल्कि इसलिए क्योंकि इतने सारे पराये लोगों के बीच उसे अपना दोस्त मिल गया था। दरअसल ध्रुव के लिए ओबरॉय फैमिली अभी भी एक अनजान फैमिली है। वो इस फैमिली के किसी भी मेंबर को अपना नहीं मान पा रहा है। भले ही वे लोग उस पर अपनी जान छिड़कते हैं, लेकिन फिर भी वो उन्हें दिल से स्वीकार नहीं कर पा रहा है। विराट को जब रियलाइज हुआ उसने अपने बेटे को नीचे गिरा दिया है, तो वो तड़पते हुए ध्रुव को गले लगाने के लिए नीचे झुक गया, लेकिन उसी वक्त रोमी ने उसे गुस्से से पंच कर दिया, जिससे वो कई कदम दूर जा गिरा। ये नजारा देखकर वहां सबके पैरों तले से जमीन खिसक गई थी। किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था कि मोहित ने विराट पर हौंथ उठाया है, क्योंकि आज तक इन दोनों दोस्तों ने एक दूसरे पर कभी हौंथ नहीं उठाया था, बल्कि ये दोनों एक दूसरे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। सबसे ज्यादा शौक तो विराट को लगा था, वो तो विश्वास ही नहीं कर पा रहा था कि ये मोहित ही है। तभी उसके पास विशाखा जी और मंदाकिनी जी ध्रुव की चाची आ गई। विराट अब तक फर्श से उठ चुका था और हैरानी भरी नजरों से मोहित और ध्रुव को देख रहा था, जो एक दूसरे से लिपटे हुए थे। मंदाकिनी जी ने अपनी साड़ी के पल्लू से विराट के होठों से निकलते खून को पोंछा और परेशान होती हुई बोली, हे भगवान, खून निकल रहा है। विराट, इट्स ओके छोटी मॉम चाची, ये बस जरा सी चोट है। इतना कहकर विराट मोहित और ध्रुव की तरफ जाने लगा। वे दोनों अब भी एक दूसरे से लिपटे हुए थे और ना जाने क्या बातें कर रहे थे एक दूसरे के कान के पास। विराट की आंखें तो इस वक्त हैरानी से फटी जा रही थी, क्योंकि एक तो मोहित ने उस पर हौंथ उठाया था, ऊपर से ध्रुव मोहित के कुछ ज्यादा ही क्लोज नजर आ रहा था, जबकि वे दोनों तो सिर्फ एक बार ही हॉस्पिटल में मिले थे और उस पहली मुलाकात के बाद वे दोबारा मिले ही नहीं हैं, तो इतनी जल्दी उन दोनों की बॉन्डिंग इतनी अच्छी कैसे हो गई। विराट को तो ध्रुव को इम्प्रेस करने में काफी मशक्कत करनी पड़ी थी, उसके बावजूद भी ध्रुव विराट के उतना क्लोज नहीं है जितना वो मोहित के क्लोज नजर आ रहा है। विराट उनके पास आते ही ध्रुव को रोमी की बाहों से खींचकर अपनी बाहों में भर लिया और प्यार से उसकी पीठ सहलाते हुए बोला, I am sorry बेटा, मैंने जानबूझकर नहीं किया था। ये ध्रुव उसे कोई जवाब देता उससे पहले ही मोहित ने ध्रुव को विराट की बाहों से खींच लिया और गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, don't even touch this child, you have no right on this. ये सुनते ही विराट की आंखें गुस्से से लाल हो गई। अब उसने दोबारा ध्रुव को अपने करीब खींच लिया और मोहित को आंखें दिखाते हुए बोला, your mind is fine, Dhruv is my son. Mohit ने फिर से ध्रुव को अपने पास खींच लिया और विराट की आंखों में देखते हुए बोला, अपनी बकवास बंद करो, तुम्हें अगर ध्रुव की परवाह होती तो उसे हट नहीं करते तुम। विराट ने ध्रुव को फिर से अपने करीब खींच लिया और गुस्से से बोला, ध्रुव मेरा बेटा है and I can treat him however I want. Dhruv ने खुद को विराट से छुड़ाते हुए कहा, मैं सिर्फ अनु का बेटा हूँ और अगर आप दोनों की लड़ाई के चक्कर में मुझे छोटा सा भी खरोच लग गया ना तो मेरी मॉम आप दोनों का हाथ पैर तोड़ देंगी। प्रखर जी नाराजगी से, ये क्या बच्चों की तरह लड़ रहे हो तुम दोनों, अक्ल कहाँ गई तुम दोनों की? ध्रुव के सामने ही ऐसे लड़ोगे तो क्या असर पड़ेगा उस बच्चे पर? तभी निवेदिता ध्रुव के पास आई और उसे अपने साथ ले जाती हुई बोली, इन्हें लड़ने दो, ये दोनों बचपन से ही दिमाग से पैदल है, चलो हम कुछ खाते हैं, तुम्हें भूख लगी होगी ना? ध्रुव अपना हाथ निवेदिता से छुड़ाता हुआ बोला, नहीं मुझे भूख नहीं है। इतना कहकर ध्रुव अपने कमरे की ओर जाने लगा। तभी विशाखा जी ने उसे गोदी में उठा लिया और डाइनिंग की ओर बढ़ती हुई बोली, भूख नहीं है तो अभी भूख लग जाएगी, मैंने आज तुम्हारा फेवरेट मटर पनीर बनवाया है। मटर पनीर का नाम सुनते ही ध्रुव के मुंह में पानी आ गया। वैसे भी उसे सच में भूख लगी थी। भूख तो विराट को भी लगने लगी थी मटर पनीर का नाम सुनकर, लेकिन वो अभी मोहित से अपना हिसाब चुकता करना चाहता था। पर तभी विशाखा जी ने उन दोनों से सख्त आवाज में कहा, क्या तुम दोनों को स्पेशल इनविटेशन देना पड़ेगा? मुंह क्या देख रहे हो, अब चलो जल्दी आओ, खाना ठंडा हो रहा है। अब विराट और मोहित भी उनके पीछे पीछे डाइनिंग टेबल की ओर बढ़ गए। विशाखा जी ने ध्रुव को एक चेयर पर बिठा दिया। उसके बाद विराट और मोहित को डांटने वाले अंदाज में बोली, तुम दोनों दूर दूर बैठो वरना फिर से बच्चों की तरह लड़ने लग जाओगे। ये सुनकर विराट मुंह बनाता हुआ एक चेयर पर बैठ गया और मोहित उर्फ रोमी मुस्कुराता हुआ उससे कुछ दूर एक दूसरी चेयर पर बैठ गया। विशाखा जी की डांट सुनकर पता नहीं क्यों उसके होठों पर अनायास ही मुस्कुराहट आ गई थी। शायद इसलिए क्योंकि एक सदी बाद आज उसे किसी ने डांटा था और उसे अपनी माँ की डांट याद आ गई थी। विशाखा जी सबको खाना सर्व करने के बाद एक चेयर पर बैठ गई और मुस्कुराती हुई सबको निहारने लगी। ध्रुव के सामने मटर पनीर था इसलिए अब उसे दुनिया वालों से कोई मतलब नहीं था। उसका पूरा ध्यान अब सिर्फ खाने पर था और वो इतनी स्पीड से खा रहा था कि उसे देखकर किसी का भी गला सूख जाए। विराट भी कोई कम स्पीड से नहीं खा रहा था। मटर पनीर उसका भी फेवरेट है इसलिए उसने भी धावा बोल दिया था और इन दोनों को इस तरह से खाते देखकर निवेदिता अपनी हंसी नहीं रोक पा रही थी, लेकिन जब मंदाकिनी जी ने उसे आंखें दिखाकर शांत रहने को कहा तो बमुश्किल उसने अपनी हंसी कंट्रोल की। उसके बाद उसने अपने फोन का वीडियो रिकॉर्डर ऑन किया और इन दोनों के वीडियोज बनाने लगी ताकि अनामिका को भेज सके। इस एक हफ्ते के दौरान अनामिका और निवेदिता की काफी अच्छी बनने लगी है। वैसे भी ध्रुव के साथ रोज वही तो जाती है अनामिका से मिलने। जूही के अपार्टमेंट में विराट तो अभय बनकर बातें करने में ही खुश है। कुछ देर ध्रुव और विराट को देखने के बाद जब विशाखा जी ने मोहित को देखा तो वे एकदम से हैरान रह गईं, क्योंकि मोहित ने अब तक एक निवाला भी नहीं खाया था। खाता भी कैसे? इस वक्त मोहित के शरीर में रोमी की मौजूदगी थी और रोमी की हिम्मत नहीं हो रही थी कुछ खाने की, क्योंकि उसने 100 सालों से खाना नहीं खाया था। वो तो अब भूल ही चुका था खाना का स्वाद कैसा होता है। विशाखा जी हैरानी से, मोहित बेटा क्या हुआ, तुम खा क्यों नहीं रहे हो, क्या खाना अच्छा नहीं बना है? मोहित बहाना बनाते हुए, वो मुझे भूख नहीं है आंटी। विशाखा जी ऐसे कैसे भूख नहीं है, प्रज्ञा ने बताया था तुम बिना खाए ही घर से निकले थे, चलो अब कोई बहाना नहीं, चुपचाप खाओ। मोहित ओके आंटी ओके कहकर मोहित प्लेट में रखे खाने को गौर से देखने लगा। रोमी जब जिंदा था तब उसने इस तरह का खाना कभी नहीं खाया था, इसलिए वो कंफ्यूज था ये डिश कौन सा है। यहाँ तक कि मोहित का ब्रेन भी इस डिश को नहीं पहचान पा रहा था। इसका साफ मतलब है कि इस बेवकूफ मोहित को इस डिश का नाम नहीं पता। तभी विशाखा जी ने उसकी प्लेट में एक नया डिश डालते हुए कहा, ये खाओ बेटा, ये मैंने बनाया है। रोमी ने जब उस नए डिश को देखा तो उसकी आंखें चमक गई, क्योंकि ये डिश उसे काफी जाना पहचाना सा लग रहा था। शायद ये उत्तपम है, यानी उसके जमाने की डिश। रोमी को याद आया उसके पिताजी को उत्तपम बहुत पसंद था, इसलिए उसकी माँ अक्सर ही घर में उत्तपम बनाया करती थी। विशाखा जी परेशान होती हुई, तुम खा क्यों नहीं रहे हो, क्या कुछ और खाना हुए, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ और बनाऊं बेटा? मोहित मुस्कुराते हुए, नहीं आंटी मैं यही खाऊंगा, मुझे ये डिश बहुत पसंद है, मेरी माँ ये डिश बहुत टेस्टी बनाया करती थी। इतना कहकर मोहित ने निवाला अपने मुंह में डाल लिया और अपनी आंखें बंद करके सालों बाद खाने का स्वाद लेने लगा। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।